Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आज स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग PHYSICS की रिवीजन क्लासेस। तो आज से PHYSICS का सुपर फास्ट रिवीजन चलेगा और जितने पेपर्स वगैरह हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल हैं, जो जो पेपर्स हमको आप लोगों ने दिए हैं ये मेरे पास पहले से हैं, उनको हम बहुत स्पीड के साथ करते जाएँगे। तो जैसे आप देख रहे हैं 75 का पूर्णांक, मतलब ये पुरानी स्कीम का पेपर है। अब आपके पास जो पेपर आएगा उसके मैक्सिमम मार्क्स कितने रहेंगे, 70। तो 70 नंबर का पेपर होने जा रहा है। 70 प्लस 30 की स्कीम है, जिसमें से 30 नंबर आपके इंटरनल प्रैक्टिकल के रहेंगे, 70 मार्क्स आपके थ्योरी पेपर के रहेंगे। ओके, और अगर आप फर्स्ट डिवीजन बनाना चाहते हैं तो 70 मार्क्स में आपको 55 लेकर के आना पड़ेगा, ठीक ना। 75% निकाल लीजिएगा, आई थिंक मैं 55 होना चाहिए। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये एक पेपर है, प्रादर्श प्रश्न पत्र, मतलब प्रादर्श को हिंदी में बोलते हैं मॉडल। तो भैया ये अपना जो है ये मॉडल क्वेश्चन पेपर है, ठीक है ना। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये मॉडल क्वेश्चन पेपर है और इससे हमें जानकारी मिलेगी कि जो एक्चुअल पेपर हमारा आएगा वो किस टाइप का होगा। थोड़े से इससे क्वेश्चंस हमको मिल जाएँगे। देखिए स्पेशली आपको ऑब्जेक्टिव जो होते हैं वो तो आपको बिल्कुल सही करके आना है, क्योंकि इनमें टाइम तो बिल्कुल लगता नहीं है, मत बनते हैं तो बिल्कुल आपका आंसर सही आएगा। तो इनको करेक्ट करेंगे तो आपको एक बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। चलो तो फिर देर किस बात की, क्वेश्चन हो जाए शुरू। तो पहला क्वेश्चन देखिए, आपको प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर, एक ऑप्शन आपको करेक्ट करना है। तो सबसे पहला आपको दिया गया है कि एक कुलाम में आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो आपने यदि फॉर्मूला यूज किया है Q equal to N E, Q equal to N E, तो उसका इस्तेमाल करके N equals to Q upon E लगा दीजिए और आपके पास आ जाएगा इसका करेक्ट ऑप्शन कितना, इसका करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा आपका six point two five into ten की पावर एटीन। ओके, एक कुलाम में जो इलेक्ट्रॉन हुआ करते हैं एक कुलाम आवेश में वो कितने होते हैं, six point two five into ten की पावर एटीन। अगला देखिए, तार का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है। भाई तार का विशिष्ट प्रतिरोध उसकी खुद की अंदरूनी प्रॉपर्टी होती है जो कि पदार्थ पर निर्भर करता है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डी। वो ना तो किसी चीज पर, लंबाई पर, व्यास पर, द्रव्यमान पर, तीनों पर निर्भर नहीं करता है, केवल किस पर निर्भर करता है, पदार्थ पर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, 99 ओम प्रतिरोध वाले चल कुंडली धारा मापी से 10% धारा मापी भेजने, धारा भेजने के लिए शंट का प्रतिरोध कितना होगा। 99 ओम प्रतिरोध वाले चल कुंडली धारा मापी में से 10% धारा भेजने के लिए शंट का प्रतिरोध कितना होगा। देखिए इसके लिए आपको शंट का फॉर्मूला पता होना चाहिए, शंट का फॉर्मूला इसके लिए आपको पता होना चाहिए। तो मुझे बताइए जल्दी से शंट का फॉर्मूला क्या हुआ करता है। देखिए आपने शंट का फॉर्मूला पढ़ा होगा, S इक्वल टू, ठीक है ना, <clears throat> यस, शंट जो रेजिस्टेंस लगाते हैं आपका फॉर्मूला आपको उसका पता होगा। तो शंट का फॉर्मूला क्या हुआ करता है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, मुझे जो याद है, S equal to I G multiply G upon I minus I G.
ये हुआ करता है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि 99 ओम प्रतिरोध वाले चल कुंडली धारा मापी, मतलब ये जो G है, G की वैल्यू कितनी है, 99 है, तो G की वैल्यू 99 रख दीजिए। ओके, धारा मापी में से कितनी परसेंट धारा भेज रहे हैं, 10 परसेंट, मतलब कुल धारा का 10 परसेंट, कुल धारा का 10 परसेंट, ठीक है ना। तो कुल धारा का 10 परसेंट आप भेज रहे हैं। तो देखिए अगर आपने कुल धारा का 10 परसेंट भेजा है, मतलब आई जी इक्वल टू क्या हो गया, आई जी, इसको समझना भाई आराम से, इसमें थोड़ी सी मेहनत लगेगी, है ना। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ब्लैक कलर से लिखता हूँ, चलिए। तो कुल, कुल धारा का कितना भेजा जा रहा है, 10 परसेंट, तो I G equal to ten percent, ten percent मतलब टेन अपॉन हंड्रेड, और कुल धारा कितनी है, आई, कुल धारा कितनी है, आई। तो देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, तो आई जी इक्वल टू कितना हो गया अपने पास में, आई जी हो गया one by ten, one by ten. देखिए आई जी ऊपर बैठा था ना, तो जी तो मैंने बाहर ले लिया और आई जी हो गया वन बाई टेन, ठीक है ना। और देखिए वन बाई टेन किसका, कुल धारा का, आई का, तो वन बाई टेन आई, और आई माइनस आई जी, तो आई कितना है, आई तो आई है, और आई जी कितनी है, I by ten, I by ten, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा, देखिए ध्यान से, टेन वन जा टेन और माइनस आई, ठीक है ना, टेन वन जा मतलब नाइन आई बाई टेन, ठीक है ना, नाइन आई बाई टेन। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा नाइन आई बाई टेन। तो इधर मैं इसको मिटा देता हूँ, एक बार मेरे को यहाँ लिख देना चाहिए था। देखिए मैंने क्या निकाला यहाँ पे, मैंने निकाला है आई माइनस आई जी, समझिए इस चीज़ को। तो I minus I G equal to है आई माइनस आई जी की वैल्यू देखो ऊपर कितनी आई है, आई बाई टेन आई है। तो अगर आई में से आप आई बाई टेन हटाएँगे तो आपके पास कितना बचेगा, नाइन आई बाई टेन बचेगा। तो वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। चलो मैं इसको इरेज कर देता हूँ, जगह बना लेता हूँ इसको सॉल्व करने की। तो भाई कितना हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा nine I by ten, ten से टेन कैंसिल हो जाएगा, आई से आई कैंसिल हो जाएगा। अरे बच का गया, बच गया ninety nine multiply by one upon nine. Okay answer eleven ohm, मजा आ गया आंसर देखो भाई इलेवन ओम, सी ऑप्शन होना चाहिए इसका। तो थर्ड का सी बिल्कुल करेक्ट है। बोलो भाई समझ में आया सब लोग, यस बोलो नो बोलो, क्लियर है, वेरी गुड। तो बेटा याद कर लेना ये फॉर्मूला, अब जो जो फॉर्मूले आए उनको बिल्कुल मन में बसाते जाओ, ठीक ना, बहुत इंपॉर्टेंट है वो फॉर्मूले। जैसे कि आपको मैंने एक फार्मूला बता दिया, ये वाला एस वाला, शंट वाला, शंट वाला फार्मूला कितना होता है, शंट का फार्मूला नोट कर लो, S equal to I G लिख लो। शंट रेजिस्टेंस का formula shunt resistance equal to G bracket में I G upon I minus I G, ये शंट रेजिस्टेंस का फार्मूला है। बहुत बढ़िया, लो भाई चलो आगे चलते हैं।
चलिए आगे चलिए। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव विद्युत चुंबकीय तरंगों का क्वेश्चन, टीवी सिग्नल किसमें से परिवर्तित होते हैं? बेटा टीवी सिग्नल की प्रॉपर्टी हुआ करती है, टीवी सिग्नल जाते हैं और परिवर्तित होकर के आते हैं। वायुमंडल का सबसे ऊंची वाली जो लेयर होती है उसको बोलते हैं बेटा आयन मंडल। तो इसका करेक्ट आंसर रट लो, आयन मंडल। जो टीवी और रेडियो सिग्नल होते हैं वो परिवर्तित होकर के किससे आते हैं? आयन मंडल होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जर्म जर्मेनियम क्रिस्टल को पी टाइप, भाई पी मतलब पॉजिटिव। यस बेटा,
आंसर नहीं दिया सर उस चौथे।
चौथे का आंसर में क्या दिया है? टीवी सिग्नल, ओ अच्छा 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 अच्छा, थैंक यू बेटा बताने के लिए, थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो गई यहाँ पे बेटा। रेडियो सिग्नल परिवर्तित होते हैं बेटा, थैंक यू आपने ध्यान दिया, इसके लिए बहुत बधाई, ठीक है ना। देखिए रेडियो सिग्नल परिवर्तित होते हैं बेटा, टीवी सिग्नल परिवर्तित नहीं होते हैं। बहुत अच्छी बात कही यहाँ पर। देखिए ये थोड़ा सा क्वेश्चन ने कंफ्यूज कर दिया, लिख लो बेटा, रेडियो सिग्नल आयन मंडल से परिवर्तित होते हैं, टीवी सिग्नल की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है इसलिए वो भेद करके चले जाते हैं, वापस नहीं आते, ठीक है ना। तो रेडियो सिग्नल आयन मंडल से परिवर्तित होते हैं, टीवी सिग्नल को कोई परिवर्तित नहीं कर पाता है, इसलिए टीवी सिग्नल को परिवर्तित करने के लिए क्या लगे होते हैं? सैटेलाइट लगे होते हैं, ठीक है ना। टीवी सिग्नल को परिवर्तित करने के लिए ट्रांसपोंडर और सैटेलाइट का इस्तेमाल किया जाता है। टीवी सिग्नल है बेटा, अगर यहाँ पे रेडियो सिग्नल होता तो रेडियो सिग्नल के लिए आयन मंडल लगता है, बट टीवी सिग्नल के लिए कोई भी नहीं होगा, है ना, इनमें से कोई नहीं। बोलो अब क्लियर है?
Yes
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है जर्मेनियम क्रिस्टल को, <clears throat> एक सेकंड, हाँ अगला क्वेश्चन कह रहा है जर्मेनियम क्रिस्टल को पी टाइप अर्धचालक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाने की? भाई जर्मेनियम में पी टाइप, पी टाइप मतलब त्रिसंयोजी अशुद्धि, और त्रिसंयोजी अशुद्धि की संयोजकता कितनी होती है भाई साहब? तीन होती है। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? ए, लिखा भी हुआ है। फिफ्थ का आंसर क्या होगा? ए होगा। चलो क्लियर हो गया, ये सारे के सारे क्वेश्चन क्लियर है, एक बार यस बोल दो, नो बोल दो, जो भी हो।
yes
चलो बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, हाँ अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर गेट है, नॉट गेट को क्या करते हैं? तो बेटा नॉट गेट को इन्वर्टर कहते हैं इंग्लिश में, और इन्वर्टर को हिंदी में बोलते हैं व्युत्क्रमक। तो नॉट गेट को व्युत्क्रमक कहते हैं, क्यों कहते हैं? क्योंकि नॉट गेट एक ऐसा गेट है बेटा जो वन को जीरो में बदल देता है और जीरो को वन में, मतलब जो दोगे इसका उल्टा कर देगा, इसलिए इसको बोलते हैं बेटा इन्वर्टर। इन्वर्टर यानी इसको क्या बोलते हैं? व्युत्क्रमक बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखते हैं, आदर्श द्विध्रुव। आदर्श द्विध्रुव बेटा वैसे तो द्विध्रुव का आकार बहुत छोटा होता है, मगर जो आदर्श द्विध्रुव होता है उसका आकार किस रूप का होता है? बिंदु रूप का होता है। किस रूप का होता है? बिंदु रूप का। तो नोट कर लो कि आदर्श द्विध्रुव का आकार जो होता है वो किस रूप का होता है? बिंदु रूप का होता है। बोलो ठीक है।
Yes sir.
चलिए अगला देखिए, फैराडे नियतांक का मान, हालांकि ये केमिस्ट्री में चला गया है, फैराडे नियतांक PHYSICS से हट गया है, तो इसको केमिस्ट्री की भाषा में याद कर लो, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलाम। ओके, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलाम। आगे बढ़ते हैं, चुंबकीय आघूर्ण का एसआई मात्रक एसआई पद्धति में क्या होता है भाई? चुंबकीय आघूर्ण का, चुंबकीय आघूर्ण मैंने बताया था M capital M equal to M into कितना होता है, टू एल होता है, ध्रुव प्राबल्य गुणे प्रभावकारी लंबाई ये होता है, और इसका जो मात्रक होता है वो होता है एम्पियर मीटर स्क्वायर। क्या होता है भाई साहब? एम्पियर मीटर स्क्वायर, ठीक है ना। रोग कीटाणुओं को मारने में किस किरण का उपयोग किया जाता है? आप जानते हैं कि रोग और कीटाणुओं को मारने में यूवी किरण का इस्तेमाल किया जाता है। किसका किया जाता है? यूवी रेस का इस्तेमाल किया जाता है। डन।
Yes sir.
चलिए अगला देखते हैं, सही जोड़ी मिलाते हैं, है ना। खंड आ में सही जोड़ी आपको दी गई है। देखिए पी प्रकार का अर्धचालक, अच्छा भाई नीचे होगा क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें नीचे दी हुई हैं। तो पी प्रकार का अर्धचालक, तो पी प्रकार के अर्धचालक में बहुसंख्य आवेश वाहक क्या होते हैं? होल, क्योंकि पी फॉर पॉजिटिव और पॉजिटिव का मतलब कितना? होल। तो पहले का आंसर क्या आएगा? ई आएगा। फर्स्ट का क्या आएगा? ई आएगा। देखिए पी में क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं और पॉजिटिव मतलब होल। तो ये हो गया। एनालॉग सिग्नल सिलेबस से हट गया, गोली मारो। चलो विद्युत धारता का एसआई मात्रक भाई फैरड होता है, हर कोई जानता है। तो थर्ड का क्या होगा? बी। थर्ड का होगा बी, यानी कि फैरड। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? फैरड होता है, है ना। तो थर्ड का मैंने क्या लिख लिया? बी लिख लिया। चलो अब इसके बाद क्या हो गया? E one upon E two. भाई ये E one upon E two क्या है? ये E one upon E two क्या है? दो विद्युत क्षेत्र है ना, E one upon E two ये विभव है, हाँ ये विभव है। तो देखिए विभव मापी का सिद्धांत लग गया, हालांकि सिलेबस से हट चुका है इस बार। तो विभव मापी का सिद्धांत क्या होता है? विभव मापी का सिद्धांत होता था ई प्रोपोर्शनल टू एल। तो यदि आप E one upon E two करोगे तो कितना आएगा? L one upon L two. तो हालांकि इस बार सिलेबस से हट चुका है, है ना, but V proportional to L तो आपके सिलेबस में तब भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा है आपके पास में। तो V proportional to L, तो E one upon E two equal to L one upon L two, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? L one upon L two. तो यदि देखा जाए तो ये कहाँ पे होगा इसका आंसर? इसका ऑप्शन नंबर होगा ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ओजोन मंडल कहाँ से कहाँ तक है? देखिए ओजोन मंडल जो होता है शुरुआत हो जाता है कहाँ से? 22 किलोमीटर लगभग से शुरुआत हो जाता है और ये 50 किलोमीटर तक चलता है ओजोन मंडल। तो आपके पास जो ऑप्शन दिए गए हैं ये 30 से लेके 50 किलोमीटर दिया गया है, बिल्कुल सही। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? 30 से लेके 50 किलोमीटर। बोलिए क्लियर एकदम ना बच्चों?
Yes sir.
चलिए अब देखिए सत्य सत्य का पता लगाते हैं। सत्य सत्य क्या कहा गया है कि हाँ, सत्य असत्य में कहा गया है कि लेजर पुंज पूर्णतः कला संबद्ध होता है। कला संबद्ध मतलब जिसमें निकलने वाले हर तरंग की की फ्रिक्वेंसी समान होती है, सब समान आवृत्ति की होती हैं, इनको कला संबद्ध कहते हैं। तो बिल्कुल सही बात है कि ये जो होता है कला संबद्ध हुआ करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्यूज का जो तार होता है उसका प्रतिरोध अधिक होता है और गलनांक कम हुआ करता है। फ्यूज का जो तार होता है उसका प्रतिरोध अधिक होता है और गलनांक कम होता है। सही बात है, प्रतिरोध अधिक रहेगा और गलनांक कम रहेगा। गलनांक कम होगा तो जल्दी गल जाएगा, अगर ज़्यादा धारा आ जाएगी सर्किट में तो फ्यूज का तार गल करके टूट जाएगा, जिससे कि आगे की सप्लाई रुक जाएगी। बिल्कुल सही बात है। चलिए अगला question, question number three. Question number three देखिए क्या कह रहा है कि यंग के द्विलिस्ट प्रयोग में दोनों कला संबद्ध स्रोत वास्तविक होते हैं। यंग के द्विलिस्ट प्रयोग, जो यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट होता है, मेरे ख्याल से इस वर्ष आपके सिलेबस से यंग्स का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हट गया है, है ना। यंग्स के डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हट चुका है। तो कह रहा है कि दोनों कला संबद्ध स्रोत वास्तविक होते हैं, नहीं, दोनों स्रोत जो होते हैं आभासी होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि दो वास्तविक स्रोत बनाना बहुत कठिन है, दो कला संबद्ध वास्तविक स्रोत बनाना बहुत कठिन है, क्योंकि एक ही जैसी फ्रिक्वेंसी दो लाइट की क्रिएट कर पाना बहुत मुश्किल होता है। तो इसका आंसर क्या है, असत्य है। अगला है, फैक्स का उपयोग दस्तावेज के प्रेषण में किया जाता है। बिल्कुल सही बात है कि फैक्स का जो उपयोग होता है दस्तावेज के प्रेषण में किया जाता है। चलिए, मॉडम, मॉडम हट चुका है, मॉडम को छोड़ दो, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। अब देखिए कुछ क्वेश्चन है जो आपको करने हैं, उनको आप देख लीजिए। हाँ, किरचॉफ का नियम बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए। किरचॉफ का प्रथम नियम, द्वितीय नियम दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर अपन क्वेश्चन देखते जाएँगे, इसको करिए, और आपको कोई दिक्कत आती है तो मेरे से आप कमेंट बॉक्स में पूछिए या अलग से मेरे से पूछिए। द्वितीयक सेल प्राथमिक सेल से बेस्ट है, क्यों? सिलेबस से हट चुका है। द्वितीयक सेल मतलब कि सेकेंडरी सेल, सेकेंडरी सेल को आप दोबारा रिचार्ज कर सकते हो, प्राथमिक सेल को आप रिचार्ज नहीं कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो है आपके वो सिलेबस में है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि एमीटर और वोल्ट मीटर में क्या अंतर है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमीटर और वोल्ट मीटर में अंतर। एमीटर में आपको पता है कि जो गैल्वेनोमीटर होता है उसके साथ शंट को जोड़ा जाता है पैरेलल में, और वोल्ट मीटर में किसमें जोड़ा जाता है, हाई रेजिस्टेंस को सीरीज में। तो ये क्वेश्चन आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, इसको करके आइए। थ्योरी के क्वेश्चन, थ्योरी मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ाई है, तो थ्योरी के क्वेश्चन आप संभालिए। मैं यहाँ पर फास्ट रीडिंग करा सकता हूँ अब तो, क्योंकि थ्योरी तो अपने साल भर पढ़ी है। आवेशित कण पर लगने वाले चुंबकीय बल और विद्युत बल में चार अंतर लिखिए, तो इसकी रीडिंग करिए। आवेशित कण में लगने वाला चुंबकीय बल और विद्युत बल में अंतर क्या होता है। भाई मैं दोनों बल आपको बता देता हूँ। देखिए जो चुंबकीय बल होता है वो कितना होता है, वो होता है F equal to Q V B sine theta. ये होता है चुंबकीय बल, इसको बोलते हैं लॉरेंज बल बोलते हैं इसको, है ना।
और जो विद्युत बल होता है वो कितना होता है? विद्युत बल होता है F equal to Q E. जो विद्युत बल हुआ करता है वो हुआ करता है कितना? F equal to Q E. तो दोनों बलों में आपको अंतर लिखना है। स्वप्रेरण या अन्योन प्रेरण में अंतर लिखिए, इसको रट लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वप्रेरण मैंने बताया था खुद की कुंडली में होता है, अन्योन प्रेरण जो होता है द्वितीय कुंडली में होता है, ठीक है ना, ये याद कर लीजिएगा। इसमें प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर याद कर लीजिए। प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है, दिष्ट धारा क्या होती है। चलिए, ओजोन परत वायुमंडल में कहाँ पर स्थित है? भाई 22 से लेकर के 50 किलोमीटर की दूरी पर है ओजोन मंडल है। और मानव की सुरक्षा में आप जानते हैं हानिकारक जो होती है अल्ट्रावायलेट यानी कि परावैगनी विकिरणों को आकर के रोकती है, जिससे कि पृथ्वी में वातावरण और मानव जाति सुरक्षित रहती है। चलिए अगला देखिए, कला संबद्ध स्रोत क्या है? तो तरंगों के ऐसे स्रोत जिनकी आवृत्ति समान होती है, जिनकी आवृत्ति समान होती है और जिनके बीच में जो कालांतर होता है वो लगभग जीरो के बराबर होता है, ऐसे स्रोतों को हम क्या बोलते हैं? कला संबद्ध स्रोत होते हैं। मैंने शर्तें भी तो बता दी कि कला संबद्ध स्रोत की शर्तें क्या हैं। रेखीय आवर्धन क्या हुआ करता है? रेखीय आवर्धन m बराबर होता है हाइट ऑफ इमेज यानी प्रतिबिंब की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई। इसको आई अपॉन ओ से भी शो करते हैं और मिरर फॉर माइनस, इसलिए माइनस लगाना ना भूलें क्योंकि ये गोली दर्पण के लिए है। तो गोली दर्पण के लिए रेखीय आवर्धन का फॉर्मूला यही होता है जो मैंने आपके सामने लिख दिया। कारण बताइए, हीरा चमकता है, हीरे के अंदर पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जिसके कारण तरंग किरणें, किरणें जाती तो हैं मगर निकलने के लिए उनके पास में एंगल उपलब्ध नहीं हो पाता, जिसके कारण अंदर वो टकराती रहती है एक तरंग से दूसरे तरंग, एक फेस से दूसरे फेस में, और उनका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होते रहता है। चलिए अगला, द्रव्य तरंगों की बात किसने की थी? द्रव्य तरंगों की बात की थी डी ब्रॉगली ने, और जिसका बताया था संवेग lambda equal to H upon P, मतलब lambda equal to H upon M V. तो इसके बारे में द्रव्य तरंगों की विशेषताएं लिख दीजिए। तो द्रव्य तरंगों का क्या होता है? एक निश्चित तरंग दैर्ध्य होता है, इनका एक संवेग होता है, ठीक ना, और ये, ये, ये किसी ना किसी द्रव्यमान से जुड़ी हुई होती हैं, ठीक है ना। चलिए, तो ये इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा आप, नए नए क्वेश्चन थोड़े से दिखेंगे, वो जो नए क्वेश्चन है वो थोड़ी सी आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे और मान लो कहीं पर आ जाते हैं। अब जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन जो है द्रव तरंगों की विशेषताएँ, इसके लिए आपको थोड़ी सी बुक खोलना पड़ेगा। परंतु जो नीचे वाला क्वेश्चन है, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या तरंग सिद्धांत के आधार पर नहीं की जा सकती है, क्यों? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या तरंग सिद्धांत पर इसलिए नहीं की जा सकती है क्योंकि तरंग सिद्धांत के आधार पर मोमेंटम का ट्रांसफर नहीं होता। मोमेंटम यानी कि संवेग, संवेग का अदला बदली नहीं हुआ करती है। ओके, और जबकि इलेक्ट्रॉन को बाहर फेंकने के लिए यहाँ से क्या चाहिए आपको? संवेग चाहिए है। इसलिए तरंग सिद्धांत के आधार पर प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या नहीं की जा सकती है। इसलिए जो प्रकाश विद्युत प्रभाव है वो किस पर आधारित है? वो कण थ्योरी पर, कण के सिद्धांत पर आधारित है, जिसको बोलते हैं हम क्वांटम नेचर।
क्वांटम नेचर। इसीलिए इस चैप्टर में मैक्स प्लांक की थ्योरी आती है, याद होगा आपको मैक्स प्लांक है ना, कण का, प्लांक का कणिक सिद्धांत, मैक्स प्लांक की थ्योरी इस चैप्टर में आती है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव देख लीजिए कितने मार्क्स का आपके एग्जाम में आ रहा है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला, सादृश्य एवं अंकीय संदेश। भाई ये हट चुका है सिलेबस से तो इसको छोड़ दो, हालाँकि मैं पुराना पेपर डिस्कस करा रहा हूँ जो उपलब्ध है मेरे पास, फिर भी जो जो क्वेश्चन आपके आ सकते हैं वो याद रखिए, पुराने पेपर से ही कुछ ना कुछ फंसेगा। विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति रट चुका होगा आपको, द्विध्रुव ले लीजिए, अक्षीय स्थिति पर तीव्रता का व्यंजक निकालिए, है ना। अगला है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए व्यंजक। मैं डिक्लेयर करता हूं ये क्वेश्चन अगर संधारित्र हटा नहीं है तो ये क्वेश्चन समांतर प्लेट संधारित्र तो नहीं हटा है ना, तो ये क्या होता है C equal to K epsilon naught A by D. तो ये क्वेश्चन जो है पक्के से इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने वाला, बहुत गजब का इंपॉर्टेंट है। चलिए सूक्ष्मदर्शी की विभेदन विभेदन क्षमता का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों पर करिए। तो सूक्ष्मदर्शी कौन सा भाई साहब, देखिए अब इसमें कोई सूक्ष्मदर्शी दिया नहीं है तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम की बात हो गई। इसने ना सरल बोला है ना संयुक्त बोला है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, अब ये तो मतलब कैसे बताया जाए कि आप कौन सा करेंगे। हाँ तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ पर संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कर लेना चाहिए। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए आपको बताना क्या, उसका पूरा पूरा डेरिवेशन दो तीन बार चार बार पांच बार कर लो, क्योंकि लगभग लगभग आना तय है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का डेरिवेशन जल्दी से कर लीजिए। तो किरण आरेख बनाने पड़ेंगे। विभेदन क्षमता के लिए सूत्र आपको पढ़ाया गया है, m is equal to जो भी होता है, है ना, minus of one plus U upon F E D upon F E जो होता है। हाँ
सर वो तो आवर्धन क्षमता है।
तो अच्छा आवर्धन क्षमता, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर विभेदन क्षमता, विभेदन क्षमता, थैंक यू बेटा कृष्ण, यहाँ पे सही बताई आपने बात। तो ये विभेदन क्षमता है। विभेदन क्षमता कैसे बढ़ाई जा सकती है? विभेदन क्षमता हमारे सिलेबस से हट चुकी है, विभेदन क्षमता आपको नहीं पढ़ता है, पढ़ना है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। अब इसके बाद खगोलीय दूरदर्शी और गैलीलियो दूरदर्शी में समानताएं और असमानताएं। भाई गैलीलियन दूरदर्शी इस बार हमारे सिलेबस में नहीं है तो इसको भी छोड़ दीजिए। हाँ एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप मैंने आपको करा रखा है, खगोलीय दूरदर्शी आपको याद होगा, है ना, इस तरीके का हुआ करता है और रेज इसमें ऐसे आती हैं और फोकल प्लेन पर जा करके केंद्रित हो जाती हैं। तो इसकी तैयारी कर लीजिए, आ जाएगा आपके पास में। अगला देखिए, नैंड गेट से एंड और और गेट कैसे प्राप्त करेंगे। मैंने दोनों बताया है कि नैंड से एंड कैसे बनाते हैं, नैंड से और कैसे बनाते हैं। ओके, जब ये दोनों बनाते हैं तो आपको प्रॉपर्टी कौन सी इस्तेमाल रखनी पड़ती है, ए इंटू बी का whole bar equal to A bar plus B bar. इस प्रॉपर्टी का यूज करके नैंड गेट से एंड गेट और और गेट कैसे बनाना है, बनाइए इसको। हाँ, पी प्रकार और एन प्रकार के अर्धचालकों में से आप क्या समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पी टाइप एन टाइप का अर्धचालक, पी टाइप क्या होता है, अगर आप प्योर सिलिकॉन में त्रिसंयोजी अशुद्धि मिला देंगे तो पी टाइप बन जाएगा। अगर आप प्योर सिलिकॉन में पंच पंच संयोजी अशुद्धि मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, एन टाइप सेमीकंडक्टर बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दो समाक्षी लंबी प्रणालकों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व के लिए व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। याद करिए मैंने आपको एम का डेरिवेशन कराया था, है ना, जिसमें N one square N two square ये सब आया करता है। तो दो कॉइल रख लीजिए ऐसी, है ना, और इसके ऊपर दूसरी कॉइल लपेट दीजिए, ये देखिए। और इसके बाद आपको अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक उत्पन्न करना है और ये बताना है कि किन किन कारकों पर ये निर्भर करता है। तो चैप्टर नंबर चार का एक क्वेश्चन था, उसका था, क्या नाम है आपका, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण का। हाँ चलिए, अनुनादी परिपथ किसे कहते हैं? ये तो भाई रखा हुआ क्वेश्चन एग्जाम में, sure sure for exam S F E. अनुनादी परिपथ कैसे कहते हैं? ऐसा एल सी आर परिपथ जिसमें एक्सएल बराबर एक्स सी हो जाता है। एक्सएल बराबर एक्सी मतलब प्रेरकीय एक प्रतिघात धारतीय प्रतिघात के बराबर हो जाता है। तो ऐसे परिपथ को क्या बोलते हैं आप? अनुनादी परिपथ बोलते हैं। और इसके लिए भैया अनुनादी आवृत्ति हर कोई जानता है। अनुनादी आवृत्ति के लिए omega L equal to one upon omega C, omega ऊपर आ गया तो omega square equal to one upon L C, omega equal to हो गया under root one upon L C. Omega की वैल्यू कितनी होती है? Two pi frequency equal to one upon under root L C. F ऊपर रहेगा, टू पाई नीचे जाएगा, तो एफ को ऊपर रख दीजिए, कितना आ गया? One upon two pi under root L C. ये हो गई अनुनादी आवृत्ति। चलिए, संयुग्मी फोकस किसे कहते हैं? हाँ, मुख्य अक्ष पर कुछ ऐसे बिंदु होते हैं, मुख्य अक्ष पर कुछ ऐसे बिंदु होते हैं जिनमें वस्तु को पहले स्थान पर रखा जाए तो उसका प्रतिबिंब दूसरे स्थान पर बनता है, और अगर वस्तु को दूसरे स्थान में रखा जाए तो उनका प्रतिबिंब पहले स्थान पर बनता है। इसकी डेफिनेशन याद कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, दिग्दर्शिका में इसकी डेफिनेशन है। मुख्य अक्ष पर ऐस, ऐसे बिंदु होते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट आपका पहले स्थान पे है, वस्तु पहले स्थान पे है तो इमेज दूसरे स्थान पे बनेगी, और अगर वस्तु पहले दूसरे स्थान पे है तो प्रतिबिंब आपका पहले स्थान पे बनेगा। मतलब वस्तु पहले पर तो प्रतिबिंब दूसरे पर, और अगर वस्तु दूसरे पर तो प्रतिबिंब पहले पर। तो ऐसे बिंदुओं के जोड़े को क्या बोलते हैं? संयुग्मी फोकस कहते हैं। अब इसके बाद दर्पण सूत्र मैंने डेवलप करा रखा है आपको, दर्पण सूत्र डेवलप कर लीजिए, one upon F equal to one upon U plus one upon V. वैसे मुझे लग रहा है कि दर्पण से दर्पण सूत्र कम आएगा, जो भी क्वेश्चन आएगा लेंस से आएगा, तो लेंस की तैयारी ज़्यादा जरूर से करिएगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट से करिएगा। लेंस में सबसे पहला इंपॉर्टेंट कौन सा है? लेंस निर्माता का सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है। One upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. और अगर आपको लेंस निर्माता का सूत्र बनता है तो दो लाइन आगे चलो तो लेंस का समीकरण आ जाता है, लेंस सूत्र one upon F equal to one upon V minus one upon U. तो ये दोनों फॉर्मूले जान है भाई साहब, इनको कर लो। स्पेक्ट्रोमीटर की सहायता से प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात, भाई स्पेक्ट्रोमीटर हट चुका है, अब प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक का जो मैंने डेरिवेशन आपको कराया है डायरेक्टली वो कर लो। Mu equal to sine A plus delta M by two divided by sine A by two. जिन लोगों ने कॉपियाँ अच्छी मेंटेन करी है, नोट्स बढ़िया बनाए हैं और खिड़कियों का स्वागत किया है, खिड़कियाँ बनाई है, उनको सब याद रहेगा। अब भैया नहीं तो बहुत ट्रिमेंडस प्रेशर आने वाला है। अब वो आपकी मदद करने वाली है खिड़कियाँ, तो उन खिड़कियों को खोलो और ये सारे डेरिवेशन जो है बहुत ज़ोर ज़ोर से लगाओ इनको, मतलब कम से कम एक डेरिवेशन की पाँच बार प्रैक्टिस होगी तब आपको बनेगा। चलो तो देखो क्या क्या बनाना है इसमें, सूत्र लिखना है, किरण आरेख बना दीजिएगा, प्रेक्षण सारणी छोड़ दो अब नहीं आता है, गणना परिणाम ये सब हो गया, सावधानियां कभी कभी आ जाती हैं वो देख लीजिएगा। तो जो जो मेन चीज़ें मैंने इस वर्ष आपको कराई हैं कॉपी में वो करिएगा, क्योंकि ये बहुत पुराना पेपर है, ये पेपर जो है 2015 के आसपास का है, तो मतलब क्वेश्चन इसमें से मिलेंगे मगर पैटर्न हल्का सा चेंज हो गया, जो पैटर्न चेंज हो गया मैं आपको बताता जा रहा हूँ। चलो भाई आ जाते हैं संभावित प्रश्न पत्र क्रमांक एक में, प्रादर्श पत्र एक में। इसके पहले मैंने आपको एक सेट करा दिया है, आप लोग लेट जुड़े थे तो उसको आप इसको वीडियो में यूट्यूब में देख लीजिएगा जो लोग नहीं जुड़ पाए हैं। और अभी आगे करते हैं दूसरा। तो भाई सैंपल पेपर नंबर टू का स्वागत करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है आपके पास में, जो कह रहा है कि धातुओं का परावैद्युतांक कितना होता है। भाई धातुओं का परावैद्युतांक अनंत होता है, सब लोग जानते हैं कि के की वैल्यू कितनी होती है, इन्फिनिटी होती है। तो कोई भी पूछे कि धातु का परावैद्युतांक कितना है, अनंत है। अब इसका फायदा भी लेना जानिए कि के का मान अनंत होता है, तो यदि कोई धारिता पूछ ले कि धातु कोई प्लेट है संधारित्र की और संधारित्र की प्लेट को आपने ज्वाइंट कर दिया है तो धारिता कितनी होगी, मतलब भैया आपने इसके बीच में मेटल डाल दिया और मेटल बराबर के इक्वल टू कितना हो गया, इन्फिनिटी। तो सी का फॉर्मूला क्या होता है, सी का फॉर्मूला होता है K epsilon naught A by D. तो के की जगह अनंत रखोगे तो क्या है, अनंत का सबके साथ गुणा हो जाएगा, है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा, अनंत ही हो जाएगा। तो इसलिए इसका आंसर हो गया इन्फिनिटी हो गया पहले का। एक तार को खींचकर उसकी लंबाई दोगुनी करने पर प्रतिरोध कितना हो जाता है। देखो भाई तार को खींचा गया है और तार को खींचने पर जो कंसेप्ट लगता है वो R proportional to L square लगता है। अगर एक तार में दूसरी तार जोड़ोगे तो आर प्रोपोर्शनल टू एल लगता है, बट तार को खींचोगे तो प्रोपोर्शनल टू एल स्क्वायर हो जाता है। तो चलो आगे करते हैं, इसको कैसे करेंगे देखो। तो R proportional to L square, तो पहले तार एल की थी और खींच करके दो गुना कर दिया गया, मतलब R proportional to two L का होल स्क्वायर। तो दो का स्क्वायर कितना होता है, चार होता है। तो कितना आ गया, फैक्टर चार आ गया, मतलब आंसर कितना हो जाएगा, चार गुना। तो इसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, डी। चलो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की, तो इसका आंसर तो के के से बढ़िया कोई नहीं बता सकता। के के भाई बता दो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने की?
ओर्स्टेड
बिल्कुल सही बात है, ओरस्टेड ने, ठीक है, ये क्वेश्चन कभी नहीं भूलेगा, ओरस्टेड ने, ठीक ना। हाँ, फ्लेमिंग ने क्या बताया था? फ्लेमिंग ने भाई साहब दाएं हाथ का नियम बाएं हाथ का नियम बताया था। माइकल फैराडे ने किसकी खोज की थी? माइकल फैराडे ने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी। एम्पियर क्या था? एम्पियर ने दो चालकों के बीच में लगने वाला बल बताया था और करंट की खोज की थी, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका विद्युत धारा के बारे में सारी जानकारी। चलो भाई साहब रट्टा वाला क्वेश्चन, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता क्या होती है? बताओ भाई। के के संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है, नेत्रिका और आवर्धन क्षमताएं दी गई हैं अभिदर्शक की, तो क्या होता है इसका आंसर?
M one into M two, बिल्कुल सही जवाब है बेटा, करेक्ट आंसर है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता होती है M one into M two, बिल्कुल सही बात है। अगला क्वेश्चन है, जेनर डायोड वैसे तो हट चुका है मगर फिर भी मैंने बताया है, जेनर डायोड का इस्तेमाल किसमें होता है? प्रवर्धन दिष्टकारी में बिल्कुल नहीं होता है, दिष्टकरण में भी नहीं होता है, दोलित्र में भी नहीं होता है, किसमें होता है? वोल्टेज रेगुलेट करने में जेनर डायोड का इस्तेमाल होता है। कुछ इस तरीके का ग्राफ आया था, याद कर लो जेनर डायोड का। यहाँ पे कहलाता है, इसको बोलते हैं जेनर भंजन। क्या बोलते हैं? जेनर भंजन। चलिए अगला अगला क्वेश्चन देखिए, डब्ल्यू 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 हट चुका है, है ना, वर्ल्ड वाइड वेब, इसका क्या नाम था? डब्ल्यू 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 जो आप कंप्यूटर में लगाते हो इसको बोलते हैं वर्ल्ड वाइड वेब। चलिए अगला क्वेश्चन, वैद्युत ध्रुव के, हाँ वैद्युत ध्रुव के किसी आवेश और दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को, भाई इतना रद्दी क्वेश्चन, क्या होगा आंसर? वैद्युत ध्रुव आघूर्ण पी, है ना, वैद्युत ध्रुव आघूर्ण पी कहते हैं। चलिए, सेल के खुले परिपथ में उसके ध्रुवों के मध्य महत्तम विभवांतर, महत्तम मतलब सबसे ज्यादा जो विभव होता है उसको क्या बोलते हैं भाई साहब? विद्युत वाहक बल बोलते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, एम चुंबकीय आघूर्ण वाले चुंबक को उसकी लंबाई के अनुदेश दो बराबर भागों को बांटने पर प्रत्येक भाग का चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाएगा? तो आपके पास ये चुंबक दिया गया है और लंबाई के अनुदेश आपने इसको बीच में से रख करके छील दिया, बीच में से काट दिया है, तो आपको बताना है कि उसका चुंबकीय आघूर्ण कितना हो जाएगा। तो देखिए बीच में से रखने पर जो ध्रुव प्राबल्य होता है वो आधा हो जाता है, ध्रुव प्राबल्य कितना हो जाता है? आधा हो जाता है। तो देखिए जो फार्मूला था m is equal to ध्रुव प्राबल्य नया वाला m डैश इंटू लंबाई, तो वही है बेटा टू एल ही है, तो m डैश कितना आता है बेटा? M बाई टू, तो m by two into two L, इसका मतलब टू नीचे आ चुका है, मतलब यहाँ भी कितना आएगा? अपॉन में भी टू आएगा, इसका मतलब क्या हो गया? आधा। बोलो समझ में आया सबको?
Yes sir.
हाँ ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि प्रकाश स्रोत रेखावत हो तो इस स्रोत से सीमित दूरी पर तरंगाग्र कैसा होगा? भाई अगर प्रकाश स्रोत रेखावत हो, रेखावत मतलब ऐसा रेखीय प्रकाश स्रोत हो, तो रेखीय प्रकाश स्रोत से सीमित दूरी पर, तो अगर दूरी सीमित है तो आप अगर ट्यूबलाइट रखोगे तो आपके सामने जो प्रकाश स्रोत बनेगा बेलनाकार बनेगा। कैसा बनेगा? बेलनाकार। और अगर दूरी असीमित है तो भैया असीमित दूरी का कैसा भी स्रोत हो वो बनता है समतल। कैसा बनता है? समतल। जैसे सूर्य असीमित दूरी पर है तो हमको मिलने वाला जो उसका तरंगाग्र होता है वो समतल तरंगाग्र होता है। बट फिलहाल इसका आंसर क्या होना चाहिए? सीमित दूरी है तो इसका जो तरंगाग्र मिलेगा कैसा होगा? बेलनाकार तरंगाग्र होगा। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलो चलिए अगला क्वेश्चन भाई, सही जोड़ियाँ मिलाना है। हाँ चलिए, संचार तंत्र के मुख्य भाग, इसको तो छोड़ दो। एन प्रकार का अर्धचालक, एन प्रकार का अर्धचालक, देखो भाई ऑप्शन में एन प्रकार का अर्धचालक कौन सा है? हाँ ई है, तो दूसरे का क्या, पहले का क्या होगा? ई होगा। फर्स्ट का क्या होगा? ई होगा ना, फर्स्ट ही है, हाँ फर्स्ट का ई, क्योंकि एन प्रकार के अर्धचालक में क्या होते हैं? बहुसंख्यक आवेश वाहक क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं। आयन मंडल कहाँ है भाई साहब? आयन मंडल ओके, विद्युत धारता का पहले मात्रक देख लेते हैं। के के दिया है, विद्युत धारा का मात्रक दिया हुआ है। दूसरा क्या दिया, संचार तंत्र के मुख्य भाग छोड़ दो, एन तो हो गया है। विद्युत धारा का मात्रक फैरड, यस देखिए विद्युत, सॉरी विद्युत धारता का, धारा का नहीं, विद्युत धारता का एसआई मात्रक क्या होगा, फैरड होगा। तो ये वाला भी बन गया, ठीक है ना। चलिए, वैसे आयन मंडल इसने लिखा है 80 से लेके 400 किलोमीटर, बिल्कुल सही लिखा है। आयन मंडल आप लोग नोट कर लीजिए, 80 से लेके 400 होता है। और अभी मैं भी मैंने बताया था आपको ओजोन मंडल कितने पे होता है, 22 से लेके 50 किलोमीटर में होता है ओजोन मंडल, ठीक है ना। ओजोन यहाँ पे रहती है और ये होता है आयन मंडल 80 से लेके 400 किलोमीटर। विद्युत चुंबकीय तरंगों का चैप्टर है। अब मैं आपको बता दूँ कि विद्युत चुंबकीय तरंगों में रेडियो तरंगें जो होती हैं वो आयन मंडल से टकरा करके वापस चला जाती हैं। तो यहाँ से रेडियो प्रसारण होता है और रेडियो तरंगें जो होती हैं लौट करके वापस आ जाती हैं। इसलिए रेडियो तरंगों को प्रसारित करने के लिए किसी प्रकार के सैटेलाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मगर यदि आप यहाँ से टीवी सिग्नल भेजेंगे तो टीवी सिग्नल को सैटेलाइट परिवर्तित करता है, इसलिए टीवी में सैटेलाइट की ज़रूरत पड़ती है, रेडियो तरंगों के लिए सैटेलाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती। डन, क्लियर है? हेलो हेलो, चलिए ओके, चलिए सत्ता सत्ता आ चुका है, सत्ता सत्ता देखते हैं। मॉडम का उपयोग दस्तावेज के सदूर प्रेषण प्रेषण में होता है। भाई साहब वैसे आप लोग सब लोग जानते हैं, मॉडम जो है हमारे घर में ही लगा हुआ, आप लोग यूज़ करते भी थे, है ना, वाईफाई का मॉडम है भाई, उसका उपयोग होता था सिग्नल को डिमॉडुलेट करने में। वो दस्तावेज काय को भेजेगा, फैक्स मशीन थोड़ा ना है कि अंदर डॉक्यूमेंट डालोगे, मार्कशीट डालोगे और दिल्ली में मार्कशीट प्रिंट होके निकल जाएगी। नो, मॉडम का उपयोग क्या होता है, सिग्नल को ट्रांसफर करने में। चलिए अगला, अगला है, ये वाला भी छोड़ दो, कोई काम का नहीं है। अर्धचालक का प्रतिरोध अशुद्धि मिलाने पर बढ़ जाता है, बिल्कुल गलत भाई साहब। अर्धचालक एक ऐसी चीज है जिसमें आप जितनी अशुद्धि मिलाओगे वो उतना बढ़िया काम करेगा। तो तीसरे का क्या होगा आंसर, असत्य होगा। अर्धचालक का प्रतिरोध अशुद्धि मिलाने पर घटता है, अर्धचालक चालक जैसे नहीं होते हैं, अर्धचालक का प्रतिरोध अशुद्धि मिलाने पर घटता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, व्यतिकरण की घटना में केवल ऊर्जा का पुनर्वितरण होता है, बिल्कुल सही बात। व्यतिकरण में कहीं पर ब्राइट लाइट, कहीं पर डार्क लाइट, आपको याद होगा मैंने सुनाई थी आपको थॉमस यंग की कहानी कि अंधेरा प्लस अंधेरा इक्वल टू लाइट, है ना, light plus light equal to अंधेरा और light plus light equal to ज़्यादा लाइट। तो ऊर्जा के पुनर्वितरण के कारण कहीं पर लाइट तेज और कहीं पर लाइट कम होती है, तो व्यतिकरण में क्या होता है, ऊर्जा का पुनर्वितरण होता है। शुद्ध अर्धचालक में धारा का प्रवाह केवल इलेक्ट्रॉनों के द्वारा होता है। लो भाई लिख दिया है सत्य, बिल्कुल गलत है, क्योंकि शुद्ध अर्धचालक में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही होल होते हैं, है ना। शुद्ध अर्धचालक में धारा का प्रवाह केवल इलेक्ट्रॉनों के द्वारा होता है। बेटा सत्य लिखा, बट इसका आंसर असत्य है। दोनों ही होते हैं और दोनों की वजह से धारा का प्रवाह होता है, इलेक्ट्रॉनों की वजह से भी और होल की वजह से भी, ठीक है ना। तो ये भी कंप्लीट कर दिया हमने, पढ़िएगा अच्छे से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध से आप क्या समझते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और यह किन किन बातों पर निर्भर करता है? कोई सेल है, वो बैटरी हुआ करती है, इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है। इसके बीच में एक माध्यम भरा होता है जिसको हम विद्युत अपघट्ट बोलते हैं। तो विद्युत अपघट्ट में डूबे हुए दो इलेक्ट्रोड जो होते हैं क्या बनाते हैं? सेल बनाते हैं। और इनमें जो प्रतिरोध पाया जाता है, आयन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलने में जो दिक्कत महसूस होती है उसको बोलते हैं अपन प्रतिरोध बोलते हैं। इसका सेल का आंतरिक प्रतिरोध ये किन चीज़ों पर निर्भर करता है? बीच की दूरी पर निर्भर करेगा। दूरी जितनी ज़्यादा होगी कष्ट उतना ज़्यादा होगा, प्रतिरोध उतना ज़्यादा होगा। ओके, शांता, शांता जितनी ज़्यादा होगी गाढ़ापन उतना ज़्यादा होगा, कष्ट उतना ज़्यादा होगा, प्रतिरोध उतना ज़्यादा होगा। प्लेट, प्लेट का क्षेत्रफल जितना ज़्यादा होगा है ना, उतना कम प्रतिरोध होगा, मतलब R inversely proportional to area. बाकी इसको पढ़ लीजिएगा। चलिए, विभव मापी और वोल्ट मीटर में अंतर। भाई विभव मापी जो होता है शून्य विक्षेप विधि पर काम करता है और वोल्ट मीटर जो होता है डायरेक्टली वोल्टेज लेता है, डायरेक्टली सप्लाई पे काम करता है, इसलिए विभव मापी की रीडिंग अच्छी होती है, वोल्ट मीटर की रीडिंग थोड़ी सी खराब आती है, तो इसलिए विभव मापी को आदर्श वोल्ट मीटर भी बोला जाता है। भाई लो, दिक्पात कोण और नमन कोण बताना है कि दिक्पात कोण क्या है। तो देखिए पृथ्वी के दो यामोत्तर होते हैं, एक होता है भौगोलिक यामोत्तर और एक चुंबकीय यामोत्तर। आपको पता है कि पृथ्वी की ये भौगोलिक अक्ष है और ये चुंबकीय अक्ष है, इसके जो बीच का कोण हो जाता है उसको बोलते हैं अपन दिक्पात कोण, ठीक है ना। और नमन कोण क्या होता है? किसी स्थान पर, किसी स्थान पर कुल चुंबकीय क्षेत्र और पृथ्वी की क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र के बीच का जो कोण होता है उसको नमन कोण कहते हैं। इसको याद कर लीजिएगा, ये परिभाषा बहुत आती है, इंपॉर्टेंट है ये, ये चैप्टर में परिभाषाएं बहुत हैं, उनको याद कर लीजिए। चलिए, किसी आवेश पर लगने वाले विद्युत बल और चुंबकीय बल फिर से आ गया। भाई विद्युत बल कितना होता है? F equal to Q E. चुंबकीय बल कितना होता है? F equal to Q V B, जिसको लॉरेंज बल भी बोलते हैं। तो विद्युत बल और लॉरेंज बल याद कर लीजिए। विद्युत बल क्षेत्र की दिशा में लगता है, मगर जो चुंबकीय बल होता है फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल क्षेत्र के लंबवत दिया जाता है, बाएं हाथ का नियम, तो आप देख लीजिए बाएं हाथ के नियम से दिया जाता है। ये वेग पर निर्भर नहीं करता है, ये वेग पर निर्भर करता है। और तमाम बातें हैं, इसको पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, अन्योन्य प्रेरकत्व की परिभाषा। अन्योन्य प्रेरकत्व मैंने बताया था कि पटाखा हमारे यहाँ फूटेगा, मजे पड़ोसी लेगा। Okay, phi proportional to I, और फाई किसका? सेकंड का। करंट किसकी? फर्स्ट की। तो phi on second is proportional to I, तो phi is equal to M I, phi is equal to M I, तो एम बराबर फाई अपॉन आई। द्वितीय कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स एवं प्राथमिक कुंडली से प्रवाहित धारा के अनुपात को बोलते हैं अन्योन्य प्रेरकत्व।
ठीक है, एसआई मात्रक लिख दो भाई साहब, कितना होता है? हेनरी, हेनरी। विमी सूत्र बना दीजिए, ओके, अन्योन्य प्रेरकत्व का विमी सूत्र बना दीजिएगा खुद। एक बल्ब पर 220 वोल्ट और 60 वाट लिखा है, जब यह 100 वोल्ट पर काम करता है तो इसकी व्यय शक्ति कितनी होगी? चलो भाई देखो कैसे करते हैं, इसको क्रॉप कर लेते हैं, फिर करा देता हूं मैं क्वेश्चन को। एक बल्ब पर 220 वोल्ट और 60 वाट लिखा हुआ है, ये लीजिए भाई साहब, एक बल्ब पर कितना लिखा है? 220 वोल्ट और 60 वाट। जब ये 100 वोल्ट पर काम करता है तो इसकी व्यक्षय, व्यय शक्ति कितनी होगी? तो सबसे पहले इसका रेजिस्टेंस निकाल लो। फॉर्मूला क्या होता है? P equal to V square upon R. तो R equal to कितना हो गया? V square upon P. तो वोल्टेज कितना है? 220 वोल्ट, तो 220 गुणे 220, पावर कितनी है? 60, तो ये हो गया 60, 60 से जीरो कैंसिल, ओके। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? इसको मैं लिख सकता हूँ 220 गुणे बाईस बटे छः। चलो इतना काफ़ी है, ये अपने पास में आ गया रेजिस्टेंस। अब कह रहा है अगर इसको 100 वोल्ट पर लगाया जाए तो इसकी शक्ति कितनी होगी? आ जाओ भाई, 100 वोल्ट पर लगाते हैं और शक्ति निकालते हैं। Again formula P equal to V square upon R से P equal to voltage कितना लगाया आपने? 100, तो 100 गुणे 100 अपॉन में रेजिस्टेंस कितना है? देखिए भाई साहब, रेजिस्टेंस आपके पास में इतना आपने निकाल लिखा है, तो इसको लिख दो कितना, 220 गुणे 22 और अपॉन में 6, तो 6 कहाँ चला गया? ऊपर चला गया, ठीक है ना, सॉरी 16, हाँ 6 है बेटा। चलिए काटा कुटी करते हैं, तो यहाँ पे 0 से 0 क्या हो गया? कैंसिल, 100 गुणे 10 और 6 मतलब कितने हो गए? 6000, ओके, और 22 गुणे 22 आंसर कितना? चार सौ चौरासी, छः हज़ार गुणे बटे चार सौ चौरासी। इसको सॉल्व कर लीजिए, जो आंसर होगा वो आपकी नई शक्ति होगी, ओके, जो आंसर होगा वो आपकी नई शक्ति होगी। तो P equal to V square upon R का फॉर्मूला लगाना और कुछ भी नहीं। चलो डन, आ गया समझ में।
Yes sir.
चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ओजोन परत वायुमंडल में कहाँ स्थित है भाई? 22 से लेके 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन परत स्थित है। मानव की सुरक्षा में इसकी भूमिका भाई बहुत अच्छा याद है। ध्रुवण कोण हट चुका है, ब्रूस्टर का नियम, ध्रुवण यानी पोलराइजेशन क्या था, हट चुका है, छोड़ दो इसको। चलो, अवतल दर्पण के सामने एक वस्तु 48 सेंटीमीटर की रखी है, दर्पण की फोकस दूरी 24 सेंटीमीटर है। देखिए अवतल है तो अवतल की फोकस दूरी क्या होती है, हमेशा याद रखिएगा निगेटिव होती है, ऋणात्मक। तो फॉर्मूला क्या लगेगा, one upon F equal to one upon U plus one upon V. अड़तालीस सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु रखी हुई है, मतलब यू कितना है, वन अपॉन माइनस अड़तालीस। फोकस दूरी कितनी है, चौबीस, तो वन अपॉन माइनस का चौबीस और वन अपॉन we लापता है, इधर उधर करिए, वी का मान निकाल लीजिए, बोलो बन जाएगा।
Yes sir.
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पानी के अंदर स्थित वायु का बुलबुला जिसका पृष्ठ उत्तल होता है वह अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है, इस कथन को प्रमाणित करिए। तो देखिए जो फॉर्मूला होता है फोकल लेंथ का दो पृष्ठ का वो होता है one upon F equal to mu minus one, है ना, mu minus one upon R, ना ना ना, F equal to mu minus one, हाँ ओनली म्यू माइनस वन होता है, और इधर पे ब्रैकेट में कितना होता है one upon R one minus one upon R two, one upon R one minus one upon R two. चलो इसको थोड़ा सा खोल लेते हैं तब आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो one upon F equal to mu, mu मतलब वन म्यू टू, माध्यम एक के रिस्पेक्ट में माध्यम दो का, जिसको लिखते हैं हम कितना mu two minus mu one upon one, one upon R one minus one upon R two. ध्यान से देखिएगा, तो वन अपॉन एफ इसको हल कर लीजिए तो कितना आएगा mu two minus mu one upon कितना म्यू वन, और one upon R one minus one upon R two. अब देखिए ध्यान से क्या होगा, ये पानी का बक्सा है, इसके अंदर पानी भरा हुआ है और ये इसके अंदर कांच के अंदर डूबा हुआ है, क्या कांच का लेंस डूबा हुआ है। बाहर का माध्यम कितना है म्यू वन, अंदर का माध्यम कितना है म्यू टू। देखो आप, नहीं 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 गलत हो गया, अंदर का माध्यम कांच का माध्यम ये होगा, कांच के दूसरा माध्यम कहेंगे ना, ये तो पानी ही है। यस, अब देखिए जब कोई प्रकाश किरण चलती है तो माध्यम म्यू वन से म्यू टू के अंदर चलती है, तो म्यू टू क्या है कांच, म्यू टू क्या है कांच, है ना, और म्यू वन क्या है पानी, म्यू वन क्या है पानी। <clears throat> Mu minus one F equals to one upon F equal to mu minus one.
ये वाला सूत्र नहीं लगेगा।
एक मिनट एक मिनट, सूत्र देखो, one upon F equal to one upon mu minus one है कि म्यू माइनस वन है?
ये वाला सूत्र इसमें नहीं लगता।
नहीं, आ, एक मिनट, पहले एक काम करो भाई, जो मैं पूछ रहा हूं तुमसे, फॉर्मूला चेक करो, फॉर्मूला सही लिखा कि नहीं लिखा है, पहले ये चेक करो।
सर सही है।
अच्छा ठीक है, रुक जाओ आप। One mu two is equals to ये पानी के स्थित वायु का बुलबुला, हाँ ठीक है भाई साहब, देखिए मैंने कांच का बुलबुला ले लिया है, पानी के स्थित वायु का बुलबुला लेना था मुझे, ठीक है ना, तो इसके अंदर वायु का बुलबुला ले लीजिए। अब आपका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, ये देखिए वायु का बुलबुला था। तो भाई पानी म्यू वन है और वायु म्यू टू है, और आपको पता है कि हवा जो होती है वो क्या होती है, विरल होती है, हवा सॉरी हवा तो अंदर है ना, तो हवा विरल होती है और पानी सघन होता है, इसका मतलब म्यू वन ज़्यादा होगा और म्यू टू क्या होगा, कम होगा। हवा क्या होती है, हवा विरल होती है और पानी क्या होता है, सघन होता है। तो पानी सघन है इसलिए म्यू वन ज़्यादा है और म्यू टू कम है, क्योंकि म्यू टू मतलब हवा। तो देखिए म्यू टू कम है और म्यू वन ज़्यादा है, आप ज़्यादा में से कम को माइनस करोगे, ठीक है ना। देखिए म्यू टू क्या है, म्यू टू हवा है और म्यू वन क्या है, म्यू वन कांच है, पानी है, पानी है। तो अगर आप ऐसा समझ लो म्यू हवा माइनस म्यू पानी, भाई हवा का अपवर्तनांक कितना होता है, हवा का अपवर्तनांक हुआ करता है वन, और पानी का अपवर्तनांक कितना होता है? वन से ज़्यादा होता है ना, 1.3 मान लो, जो भी मान लो। पानी का अपवर्तनांक आपने 1.3 या 1.6 जो भी होता है मान लो। अगर आप कम में से ज़्यादा को माइनस करोगे तो आंसर क्या आएगा? निगेटिव आएगा। मतलब ये पूरा का पूरा टर्म क्या हो जाएगा आपके पास में? ऋणात्मक आ जाएगा। और फोकल लेंथ आपकी क्या आएगी? निगेटिव आएगी, क्योंकि यहाँ पे सब निगेटिव हो गया। और फोकल लेंथ निगेटिव किसकी होती है? जो अवतल लेंस होता है उसकी फोकल लेंथ क्या होती है? निगेटिव होती है। तो इसलिए ये अवतल की भांति व्यवहार करेगा। डुबाया आपने किसको है? उत्तल को। देखिए आपने डुबाया किसको है? उत्तल को है, मगर यह किसकी भांति व्यवहार कर रहा है? अवतल की भांति व्यवहार कर रहा है। इसी फॉर्मूले का यूज होगा बेटा, तो इसको नोट कर लो। जब भी आपको फोकल लेंथ में परिवर्तन वाला क्वेश्चन आएगा तो यही फॉर्मूला होगा। इसको बोलते हैं लेंस निर्माता का सूत्र, वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आएगा भी, इंपॉर्टेंट है ये, मतलब इसका डेरिवेशन आएगा, और यदि ये आ जाएगा तो ये तो बता ही लोगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है आप जो है वो यदि इसको डुबाओगे तो आपको ये अवतल की भांति व्यवहार करेगा। उत्तल होने के बाद भी ये अवतल की भांति व्यवहार करेगा। आपने देखा था ना वो एक्सपेरिमेंट जादू नहीं विज्ञान में, आपने देखा था कि तेल के अंदर उसने गिलास को रख दिया था तो ये इनविजिबल हो गया था। तो इसमें यही कंसेप्ट लगता है, दोनों के, दोनों के बराबर कर दो, दोनों के क्या कर दो, ये बराबर कर दो। वहां पे क्या हो गया था, म्यू वन म्यू टू दोनों बराबर हो जाएगा, तो ये जीरो हो जाएगा। तो जीरो हो जाएगा तो एफ का मान कितना हो जाएगा, इन्फिनाइट आ जाएगा। एफ का मान इन्फिनाइट हो गया, इसका मतलब क्या हो जाएगा, समतल पट्टिका, है ना, मतलब ट्रांसपेरेंट, इनविजिबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर म्यू वन और म्यू टू इक्वल हो जाएगा। तो mu one mu two equal रख दो, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, और एफ ऊपर जाएगा तो जीरो नीचे आएगा, तो one upon zero equal to कितना हो जाएगा, इन्फिनिटी। मतलब फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी, अनंत हो जाएगी। और फोकल लेंथ अनंत मतलब पारदर्शी पट्टिका, पारदर्शी पट्टिका। तो वो जो जादू नहीं विज्ञान में आपने देखा था, गायब हो गया था गिलास, वो इसी कंसेप्ट से हुआ था। बोलो बच्चों क्लियर है? बोलो भाई।
क्लियर है सर।
चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ये वाला तो पार्ट पूरा हो ही चुका है, दोबारा रिपीट हो गया है ये, ओजोन मंडल भी पढ़ लिया अपन ने। चलो चलो बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन संबंधी आइंस्टाइन का नियम, very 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 important. Okay, क्या था आइंस्टाइन का नियम प्रकाश विद्युत संबंधी, कि अगर कोई रेडिएशन एच न्यू आकर के अटैक करता है तो सबसे पहले इसका कुछ हिस्सा जा करके इलेक्ट्रॉन को जगाता है, फिर उसके बाद डांस होता है हाफ एम वी स्क्वायर से, ठीक है ना। तो ये थी आइंस्टाइन समीकरण, इसकी स्थापना आपको करनी थी, इसको पूरा आगे तक सॉल्व करके लेके जाइए।
और लिख दीजिए। चलिए आगे, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है? तो भाई प्रकाश विद्युत प्रभाव की परिभाषा, जब भी कोई प्रकाश जो होता है है ना, किसी प्रकाश संवेदी सतह पर गिरता है तो यह उसके अंदर से इलेक्ट्रॉनों को उत्सर्जित कर देता है, इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाल देता है सतह के, इसको प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं और निकले हुए इलेक्ट्रॉन को प्रकाश विद्युत इलेक्ट्रॉन कहते हैं। प्रकाशी संचार बेटा ऑप्टिकल कम्युनिकेशन पर टिप्पणी लिखना है है ना, छोड़ दो इसको, ऑप्टिकल कम्युनिकेशन हट गया, मॉडम हट गया। गॉस की प्रमेय लिखी है और इसके द्वारा किसी बिंदु आवेश के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो भाई साहब गॉस की प्रमेय लेना है, इसके कारण गॉस की प्रमेय लिखने के बाद एक बिंदु आवेश लेना है क्यू का, एक गॉसियन रीजन बनाना है, सटाक इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पर एक छोटा सा क्षेत्र लेना है और फिर आपको क्या करना है, ई डॉट डी एस करके आपको क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट करना है, ई की वैल्यू निकालनी है और ई की वैल्यू ही आ जाएगी आपकी one by four pi epsilon naught into Q upon R square. तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गॉस का अनुप्रयोग में नंबर वन मैंने यही कराया था। जब मैंने गॉस कराई थी तो आपको सबसे पहला अनुप्रयोग मैंने यही कराया था कि बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, फिर समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, रेखीय चालक के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, खोखले गोले के अंदर बाहर ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, उन सबको अच्छे से कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट। विद्युत विभव क्या है? एक बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव, भाई साहब बहुत रिकमेंडेबल डेरिवेशन है। V का formula one upon four pi epsilon naught into Q upon R. किसी एकांक आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक खींच करके लाने में जो किया गया काम होता है उसको विद्युत विभव बोलते हैं। याद होगा आपको, ये डेरिवेशन कर लीजिए, थोड़ा सा इसमें मेहनत लगती है और धोखा दे सकता है क्योंकि इसमें आपको सबसे पहले वर्क निकालना पड़ता है इस फॉर्मूले से, D W is equal to F into D X. फिर उसके बाद क्या करना पड़ता है, इसको वर्क को आपको इंटीग्रेट करना पड़ता है। यस, याद कर लीजिए। चलिए डेरिवेशन देखिए आपको करने पड़ेंगे। अब इतना समय तो नहीं है कि मैं पूरे पूरे डेरिवेशन करा सकूँ, मैंने भर भर के डेरिवेशन कराए हैं साल भर, अब आप लोग उसकी तैयारी करिए अच्छे से। चलिए, पार्थिव दूरदर्शी का वर्णन निम्नलिखित भाई पार्थिव दूरदर्शी जो है यानी कि टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप, खगोलीय दूरदर्शी, पार्थिव दूरदर्शी, ठीक है। तो मैं कहूँगा पार्थिव अब आता नहीं है तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पार्थिव मत करना, आई थिंक सिलेबस से भी हट गया है। खगोलीय दूरदर्शी ये मैंने करा रखा आपको, एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप खगोलीय। तो भाई तीन ही दूरदर्शी आपके सिलेबस में इस वर्ष हैं, एक सरल सूक्ष्मदर्शी, एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी और तीसरा दूरदर्शी में केवल खगोलीय दूरदर्शी। एक ही दूरदर्शी आपके सिलेबस में है तो इसको कर डालिए। आवर्धन क्षमता निकालनी है और किरण पथ निकालना है, दोनों कर डालिए। यूट्यूब में वीडियो बना हुआ है, दोनों कर लिए। दोलित्र सिलेबस से हट चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला एनपीएन ट्रांजिस्टर भी हट चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, दो समाक्षी फिर से आ गया, देखो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
दो समाक्षी लंबी परिनालिकाओं के बीच में अन्योन्य प्रेरकत्व का व्यंजक उत्पन्न करना है, मतलब वही दो परिनालिकाएँ ले लीजिए, एक दूसरे के ऊपर दोनों को प्रॉपरली लपेट दीजिए और इसके जो m का मान आपको आता है याद करिए, m का मान है ना, यस। ट्रांसफार्मर की कार्यविधि सिद्धांत, वेरी इंपॉर्टेंट, VIMP, मैंने बहुत प्यार से इसको समझाया है। ट्रांसफार्मर की कार्यविधि और सिद्धांत, ये प्राथमिक कुंडली होती है, ये द्वितीय कुंडली होती है, है ना। और इसके बाद आपके क्या लग जाता है, E is equal to D phi by D T, E is equal to D phi by D T. Okay, coupling इतनी अच्छी होती है कि यहाँ का फ्लक्स जो होता है पूरा का पूरा यहाँ पर जाता है और आप जानते हैं <clears throat> D phi by D T is equals to E हो गया है। अब इसके बाद में अगर फेरे एन होते हैं तो E is equal to N D phi by D T, क्योंकि फ्लक्स सेम होता है तो E proportional to N, मतलब E one upon E two equal to N one upon N two, मतलब जिस तरफ फेरे ज़्यादा होंगे वहाँ तरफ का वोल्टेज ज़्यादा होगा। तो अगर फेरे इस तरफ ज़्यादा हैं तो द्वितीय तरफ का वोल्टेज ज़्यादा होगा, E two greater than E one बन जाएगा उच्चाई ट्रांसफार्मर। और अगर फेरे प्राथमिक तरफ के ज़्यादा होंगे तो बन जाएगा अपचायी ट्रांसफार्मर। चलो, ट्रांसफार्मर में किन किन कारणों से ऊर्जा क्षय होता है, किस प्रकार कम किया जा सकता है? तो ट्रांसफार्मर में जो क्षय होते हैं, एक होता है शैथिल्य हानि, शैथिल्य हानि, शैथिल्य हानि पढ़ लीजिएगा। बार बार विद्युत, विद्युत नहीं, चुंबकीय क्षेत्र के बदलने से थक जाता है ट्रांसफार्मर का मटेरियल, जो फ्लक्स होते हैं वो थक जाते हैं, उसको बोलते हैं शैथिल्य हानि। शैथिल्य हानि के बाद जो अगली हानि होती है उसको बोलते हैं ताम्र ह्रास। ताम्र ह्रास, ताम्र मतलब तांबा, तांबे की जो कॉइल हुआ करती हैं उनमें जो लॉस हुआ करता है उसको बोलते हैं अपन ताम्र ह्रास। क्यों लॉस होता है? क्योंकि करंट जाती है और करंट जाने से फार्मूला हीट निकलती है। कौन सा formula? I square R T, I square R T. फिर और कौन सा लॉस होता है भाई? अगला लॉस है भंवर धारा। अगला लॉस है क्या? भंवर धारा। तो भंवर धारा क्या होती है? जो कोर होता है ट्रांसफार्मर का उसके अंदर खुद धारा सर्कुलेट हो जाती है। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, ट्रांसफार्मर के कोर को काट देते हैं, पट्टी पट्टी में कर देते हैं और हम बना देते हैं पटलित कोर। पटलित कोर, तो कोर पटलित बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो भाई अगला क्वेश्चन जिसकी मैंने बहुत डिमांड करी है वो आ गया। गोलीय पृष्ठ हेतु अपवर्तन का सूत्र डेवलप करिए, इसकी सहायता से दो गोलीय पृष्ठों से घिरे माध्यम के लिए संबंध ये जो है डेवलप करिए। मतलब भाई साहब पहले आपको गोलीय पृष्ठ निकालना है, फिर दोनों गोलीय पृष्ठों को जोड़ करके ये वाला सूत्र आपको बनाना है। ठीक है, तो गोलीय पृष्ठ का अपवर्तन सूत्र जो आपको मैंने बताया था है ना, यही वाला सूत्र one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ये वाला सूत्र आप याद कर लीजिए, इसको कर डालिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। गोलीय पृष्ठ के द्वारा अपवर्तन। तो जो जो चीजें याद रखो, नंबर वन गोलीय पृष्ठ के अपवर्तन आपको याद होगा, इस तरीके का मैंने बनाया था डायग्राम।
ये अक्ष था, है ना, यस, ये रेस चलती थी, यहाँ तक क्या था, ओ था, ओ था, इसको यू बोलते थे। इसके बाद यहाँ से रेस जो है मुड़ जाती थी, अंदर चली जाती थी। इस तरीके का डायग्राम वाले ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इनको कर डालिए, ठीक है, क्योंकि ये बनेगा तभी आपसे क्या बनेगा, लेंस निर्माता का सूत्र बनेगा, क्योंकि लेंस निर्माता के सूत्र में दोनों इस्तेमाल होते हैं, सघन से विरल और विरल से सघन। अच्छे से कर डालिए, यूट्यूब में बड़े लंबे लंबे वीडियो डले एक एक घंटे के, देख लीजिए। चलो भाई साहब अगला, 60 डिग्री अपवर्तन कोण वाले कांच के प्रिज्म का अपवर्तनांक 1.5 है, न्यूनतम विचलन की स्थिति के लिए ज्ञात कीजिए। भाई एक देखो अपवर्तक कोण दिया गया है आपको, मतलब, अ, 60 डिग्री अपवर्तक कोण वाले कांच के प्रिज्म, मतलब एंगल ऑफ प्रिज्म आपको कितना दिया गया है, 60 डिग्री, और म्यू की मान कितनी दी गई है आपको 1.5। अब आपको कह रहा है न्यूनतम विचलन की स्थिति में ज्ञात कीजिए न्यूनतम विचलन कोण। लियो भाई साहब, फॉर्मूला क्या होता था, mu is equal to sine A plus delta M by two upon sine A by two. अब न्यूनतम विचलन कह देते थे तो आपको याद होगा कि साइन साइन गायब हो जाता था, और फाइनली जो फॉर्मूला आता था वो कितना आता था, mu is equals to, sorry ये आता था, मैं लिख देता हूँ, मुझे याद आ गया, delta M equal to mu minus, ये रेस क्यों नहीं हो रहा भाई, रुक जाए यार, ओहो, हम्म, चलिए, तो जो फार्मूला हुआ करता था वो मैं आपको लिख देता हूँ। देखिए कितना हुआ करता था, फार्मूला होता था delta M equal to mu minus one into कितना ए, ये होता था न्यूनतम विचलन का फॉर्मूला। तो आपको क्या करना है, न्यूनतम विचलन कोण आपको दिया गया है, ये रख दीजिए, आपतन कोण आपको आपतन कोण निकालना है, है ना, तो पहले आपको ये रखना पड़ेगा, पहले आपको न्यूनतम विचलन कोण से आपके पास क्या आ जाएगा, आपको डेल्टा एम मिल जाएगा। ये सारी वैल्यू रख दो क्योंकि म्यू पता है आपको, ए पता है, तो आपको डेल्टा एम मिल जाएगा। फिर इसके बाद आपको आपतन कोण निकालना पड़ेगा, फिर इसके बाद आपको अपवर्तनांक निकालना पड़ेगा। तो अपवर्तनांक के लिए आपको ये वाला फॉर्मूला, प्रिज्म का अपवर्तनांक, तो अपवर्तनांक तो दिया गया भाई, तो फिर अपवर्तनांक किसका निकलवा रहे हो, 60 डिग्री अपवर्तक कोण वाले कांच के प्रिज्म के लिए अपवर्तनांक 1.5 है, न्यूनतम विचलन की स्थिति के लिए ज्ञात कीजिए। फिर अपवर्तनांक किसका निकलवा रहे हैं ये, कांच के प्रिज्म का अपवर्तनांक तो 1.5 ही दिया हुआ है ना, और प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक तो माध्यम पर डिपेंड करता है, अपवर्तनांक तो बदल नहीं जाएगा, मतलब अपवर्तनांक की जगह आपको 1.5 ही रख देना है। ओके, फिर निर्गत कोण निकालना है, तो निर्गत कोण जब आप प्रिज्म का पूरा डेरिवेशन करेंगे तो एक फॉर्मूला आएगा निर्गत कोण का, delta M equal to I plus E minus A, I plus E minus A, ये बीच में तो जब वो डेरिवेशन करोगे आप तो उसमें जितने फॉर्मूले बीच बीच में बनते हैं उनका इस्तेमाल करके ये वाला क्वेश्चन आप कर पाओगे, ठीक है। तो उसके जितने फॉर्मूले बनेंगे वो, जैसे मैं आपको याद दिला देता हूँ, चलो देखो एक फार्मूला मैं आपको याद दिलाता हूँ कि एक फार्मूला किस तरीके से होता है, कैसे बनता है एक फार्मूला, देखो आप। हाँ, जैसे आपके पास फार्मूला होता है mu equal to sine of I upon sine R. Okay, तो आई की वैल्यू कितनी आती है, आई की वैल्यू आती है A plus delta M by two, और आर की वैल्यू कितनी आती है ए बाई टू। ये देख लो, आर की वैल्यू आती है ए बाई टू, तो यहाँ पर प्रिज्म का कोण कितना दिया है 60 डिग्री, तो आर कितना हो जाएगा 60 बाई टू आ जाएगा, मतलब आर का पता चल गया कितने डिग्री, 30 डिग्री। अब चलो फॉर्मूले पे आ जाओ, तो mu equal to sine A plus delta M by two upon sine of A by two. तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में दोनों कोण बराबर होते हैं, तो दोनों साइन दोनों के छोटे होते हैं, बराबर नहीं होते हैं, साइन बहुत छोटा हो जाएगा, तो A plus delta M by two divide by A by two, sine sine को गायब कर दो, ये मैंने कराया आप लोग को। तो mu is equal to A plus delta M upon कितना हो गया ए, ए का गुणा कर दो तो ये कितना बन गया mu A equal to A plus delta M, तो mu A minus A equal to कितना हो गया डेल्टा एम, तो ए कॉमन ले लो, क्या बच गया mu minus one equal to delta M. लिख लीजिए जिन लोग को याद नहीं है, न्यूनतम विचलन का फॉर्मूला, न्यूनतम विचलन equal to A del A into mu minus one, ये होता है। ये देखो जो मैंने लिखा था यहाँ पर mu into mu minus one into A है ना, mu minus one into A. तो ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी आप लोगों को, सब कुछ पढ़ा हुआ है, बस रिवीजन करिए शानदार तरीके से।
सर निर्गत कोण तो आपतन कोण के बराबर होता है तो
क्या बेटा?
सर निर्गत कोण आपतन कोण के बराबर होता है।
हाँ, न्यूनतम विचलन की स्थिति में I equal to ई, बिल्कुल सही है। न्यूनतम विचलन की स्थिति में I equal to ई, अगर आप न्यूनतम विचलन की स्थिति में कह रहे हैं तो I equal to ई हुआ करता है। तो अगर न्यूनतम विचलन की स्थिति में अगर आपको आपतन कोण पूछा गया है तो ई के बराबर निर्गत कोण जो है आपतन के बराबर हो जाएगा, ठीक है।
और आपतन कोण किससे निकालोगे? इससे I equal to A plus delta M by two से, ये जो ऊपर वाला फार्मूला लिखा है। तो मैं आपको बार बार कह रहा हूं ना, कॉन्फिडेंस तब आएगा जब इस डेरिवेशन को पूरा आप एक बार करोगे। बिना पूरा करे कॉन्फिडेंस आने वाला नहीं है। काफ़ी बड़ा डेरिवेशन था, जब ये डेरिवेशन पूरा का पूरा कर लोगे तो इसको आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। चलो देखते हैं कितने पेपर बचे हुए हैं भाई। एक और पेपर बचा हुआ है, कोशिश करते हैं इसको स्पीड से कराने की, तीनों पेपर खत्म हो जाएंगे, मजा आ जाएगा। चलिए, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट तो लग रहा है। चलिए, संभावित प्रश्न पत्र सेट क्रमांक टू में है। अगला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई। हाँ, शल्य चिकित्सा में लेजर पुंज का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए भाई, शल्य चिकित्सा में लेजर का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि उच्च कोटि की एक वर्णता, अरे भैया एक वर्णता वहां पर कोई काम की नहीं है, है ना। उच्च कोटि की दैशिकता कोई काम की नहीं है, उच्च कोटि की फोकस क्षमता यहाँ पर कोई काम की नहीं है। देखिए कला संबद्ध मतलब इनकी जो सब सिग्नल जो होते हैं उनकी फ्रिक्वेंसी एक ही हुआ करती है। तो ये क्या होते हैं, सारे के सारे कला संबद्ध किरणें निकला करती हैं, इसलिए शल्य चिकित्सा लेजर का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, पहले आपके सिलेबस में लेजर था तो ये क्वेश्चन आया था, अब नहीं आएगा। धातुओं का परावैद्युतांक फिर से अनंत हो गया, सब लोग जानते हो। किसी चालक में विद्युत प्रवाह क्या है? लो भाई, इतना क्वेश्चन इजी, दसवीं क्लास का क्वेश्चन आ गया। किसी चालक में विद्युत प्रवाह क्या है? भाई मुक्त इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह है, आयन मत लगा देना क्योंकि चालक लिखा है, चालक में इलेक्ट्रॉन होंगे, आयन नहीं होंगे। चलो भाई, 20 एम्पियर की धारा अनंत लंबाई के सीधे तार में प्रवाहित हो रही है, तार से 10 सेंटीमीटर दूर पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी? भाई क्या फॉर्मूला कराया है मैंने, आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, okay, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi into कितना होता है, two I by R. Okay, ये फॉर्मूला होता है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का, है ना। देख लो जरा कितना होता है यार, mu naught upon two pi, mu naught I upon two R, हाँ यही होता है, mu naught upon four pi two I by R. बेटा फॉर्मूला लगा दो इसका, तो mu naught upon four pi कितना होता है, टेन की पावर माइनस सेवन, टू तो टू है, एम्पियर कितनी भाई साहब, एम्पियर है बीस एम्पियर, और दूरी कितनी है दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर मतलब टेन इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर, तो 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 माइनस सेवन कैंसिल हो गया, कितना बचा दस की पावर माइनस पाँच, जीरो से जीरो शहीद हो गया, दो गुणे दो कितना हो गया चार। Correct answer four into ten की power minus five tesla, option number C, four into ten की पावर माइनस फाइव टेस्ला। बिल्कुल सही है बेटा, देखो फॉर्मूला याद कर लो, मेरे को याद था इसलिए ये बन गया। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है, अब अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। डेरिवेशन भी करोगे यार तो बहुत टाइम खराब हो जाएगा, अब इसका डेरिवेशन करने जाओगे तो बहुत समय लगेगा, गजब टाइम लगता है, देख लेना मैंने कराया है, है ना।
एम्पियर सर्कुलर लॉ से करोगे तो थोड़ा कम समय लगेगा, फिर भी मान के चलो तीन मिनट तो लग जाएँगे। और अभी तो ठीक है, कॉम्पिटेटिव में तो करना ही पड़ेगा। चलो अगला क्वेश्चन भाई साहब, अगला क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए आपको बताना है कि क्या परिभाषित करना आपको। दोलायमान विद्युत क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र के आयाम निम्नलिखित समीकरण होता है। तो विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए क्या समीकरण होता है, देखो ये मूर्ख बना रहा है आपको। E upon B equal to, अगर आप बात करोगे हवा की, वायु या निर्वात की, तो फॉर्मूला होता है E upon B equal to under root mu naught into epsilon naught. इसको ऐसे भी लिखा जाता है, आपने देखा होगा, E naught square upon B naught square is equal to mu into epsilon, mu naught into epsilon naught. तो यहाँ से बी को ऊपर भेज दो तो ई इक्वल टू इतने बी हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर किसका दिख रहा है, देखिए आपका फिफ्थ का जो करेक्ट आंसर आपको दिख रहा है डी दिख रहा है, ठीक है ना। एक minute, E upon B, E upon B, B upon E, E upon B, E upon B होता है। एक मिनट थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं रिलेशनशिप देख लूँ ई और बी में डिवीजन रिलेशनशिप क्या होती है। एक मिनट का समय दीजिए, या किसी के पास हो तो थोड़ा सा देख लीजिए कि ई अपॉन बी जो होता है one by mu naught epsilon naught होता है कि म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट होता है। ई अपॉन बी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में आपको मिलेगा। देखिए इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिए। सी का जो फॉर्मूला होता है सी इज इक्वल टू होता है one upon under root mu naught into epsilon naught, ठीक है ना। अब यहाँ से ये रिलेट हो जाएगा। देखिए तो यहाँ से जो ई नॉट की वैल्यू आती है, विद्युत क्षेत्र जो आता है E naught is equals to B naught upon under root mu naught और कितना हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। तो यहाँ से बी नॉट जो होगा चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा, ई नॉट और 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 अपॉन में मल्टीप्लाई में म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट. तो बेटा याद रख लीजिए इसका आंसर सी होगा। ओके, ये गलत है, डी गलत है, इसका आंसर क्या होगा, सी होगा। तो मैं क्या कहूँगा, आप फार्मूला याद रख लीजिए, ये वाला सबसे अच्छा फार्मूला ये है, E naught upon B naught equal to C और C is equal to one by mu naught epsilon naught. इसको प्लीज नोट कर लो, ये बहुत काम का फार्मूला है। E naught upon B naught equal to C, C मतलब स्पीड ऑफ लाइट, और ये कितना हो जाएगा one upon mu naught epsilon naught. Done.
Yes sir.
हाँ भाई मुकुल
Yes sir.
देख रहे हो?
जी सर।
चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फुल स्पीड के साथ। चलिए भाई अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति में देखिए सबसे पहला कहा गया है कि निर्गत वोल्टेज परिवर्तन और निवेशी वोल्टेज परिवर्तन। हालाँकि ये तो देखिए इस सिलेबस से हट चुका है, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ट्रांसफार्मर के केस में निर्गत वोल्टेज जो होता है वो V2 होता है और निर्वेशी वोल्टेज V1 होता है, और V2 upon V1 is equal to होता है N2 upon N1, और इसको बोलते हैं K, और इसे हिंदी बोला जाता है परिणमन अनुपात।
परिणमन अनुपात। तो यदि ट्रांसफार्मर के केस में आ जाता है ये, है ना, तो इसे हम क्या बोलते हैं? परिणमन अनुपात। तो अब अगर ये क्वेश्चन आएगा निर्गत वोल्टेज परिवर्तन, परिवर्तन नहीं आएगा, निर्गत वोल्टेज अपॉन निवेशी वोल्टेज, परिवर्तन नहीं रहेगा, तो क्या बोलोगे उसको? के बोलोगे। के मतलब परिणमन अनुपात। लियो भाई अगला क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र से अगला क्वेश्चन है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? J L Baird. Okay, J L Baird, John Logie Baird. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक है। ओ भाई इतना क्वेश्चन इजी, न्यूटन पर कोलाम। नए शुष्क सेल का विद्युत वाहक बल होता है। भाई जब आप नया सेल लेकर के आते हो तो उसका विद्युत वाहक बल क्या होता है? 1.5 वोल्ट। जो हम लोग सेल खरीद करके लाते हैं उसका विद्युत वाहक बल क्या होता है? क्योंकि उससे कोई धारा ले नहीं जाती है तो उसका विद्युत वाहक बल अधिकतम होता है और ये होता है 1.5 वोल्ट। चलिए अगला क्वेश्चन, चुंबक के सिरे के निकट जिन बिंदुओं पर चुंबकत्व सर्वाधिक होता है उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें ध्रुव कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? ध्रुव कहते हैं। पूरा नाम है चुंबकीय ध्रुव। चलो भाई आ जाओ, ज्यामितीय छाया में प्रकाश का अतिक्रमण क्या कहलाता? मैंने बताया था आपको कि अगर आप कोई सुई रख रहे हैं तो सुई के यहाँ पर लाइट नहीं जानी चाहिए, बट नीचे जगह पर लाइट चली जाती है, उसको बोलते हैं विवर्तन। तो ज्यामितीय छाया में प्रकाश का व्यतिकरण क्या कहलाता है? अतिक्रमण क्या कहलाता है? विवर्तन कहलाता है। पश्च अभिनति, पश्च अभिनति में क्या हो जाता है? पीएन जंक्शन की चौड़ाई बढ़ जाती है। पीएन जंक्शन की चौड़ाई बढ़ जाती है पश्च अभिनति में। मॉड्यूलेशन सूचकांक सिलेबस से हट चुका है, गोली मारो इसको, है ना। ई इक्वल टू कितना होता है? ई इक्वल टू होता है रो एल। क्यों होता है? ई विभव नहीं, विभव नहीं, विभवांतर भी, विभवांतर भी हो सकता है, और विद्युत वाहक बल समानुपाते एल क्या होता है? किसका सिद्धांत होता है? विभवमापी का सिद्धांत होता है। E प्रोपोर्शनल टू एल, तो E is equal to rho L. Rho कहलाती है विभव प्रवणता। याद करो भाई, रो को क्या बताया था हमने? रो को हमने बताया था विभव प्रवणता। तो ये है E equals to rho into L, याद कर लो अच्छे से, ठीक है, डन, सारे हो गए। बेलनाकार संधारित्र की धारिता सिलेबस से हट चुका है, ये वाला पार्ट है, याद करना हो कर लेना, अभी जरूरत नहीं है। अगला सत्य असत्य, अरे ध्वनि तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, बिल्कुल सत्य बात है, ध्वनि तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, क्योंकि ये विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र से मिलकर नहीं बनी होती हैं। ये तो कैसी तरंगे हैं? ये हैं मटेरियल वेव्स। मटेरियल वेव्स यानी कि कैसी? यांत्रिक तरंगे। तो ये कौन सी तरंगे हैं? यांत्रिक तरंगे। विद्युत रोधी में वर्जित ऊर्जा अंतराल की चौड़ाई बहुत कम होती है। क्या बात कर रहे हो साहब, विद्युत रोधी है ना, तो विद्युत रोधी में वर्जित ऊर्जा अंतराल बहुत ज्यादा होगा, तभी तो संयोजकता बैंड का इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में कूद नहीं पाएगा, तो ये असत्य है। अगला, किसी संचार तंत्र की बैंड चौड़ाई वाहक आवृत्ति, छोड़ दो, हट गया। ओम का नियम केवल धातु चालकों के लिए ही सत्य है, बिल्कुल सत्य बात है, ओम का नियम है।
ओम का नियम जो है ओमीय चालकों पर लगता है और सारे ओमीय चालक जो है धातु चालक हैं। प्रकाश के पृथक पृथक स्रोत कला संबद्ध हो सकते हैं, कभी पॉसिबल नहीं है। दुनिया में कोई भी दो लोगों के फिंगरप्रिंट जैसे मैच नहीं करते हैं, इसलिए दो अलग अलग स्रोतों की आवृत्ति कभी मैच नहीं कर सकती है, इसलिए प्रकाश के पृथक पृथक स्रोत कला संबद्ध कभी हो नहीं सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन। हाँ, नाइक्रोम का विशिष्ट प्रतिरोध इतना है भाई साहब, सब कुछ दिया है, फॉर्मूला लगा दो R equal to rho L upon A, बस ये फॉर्मूला लगा दो। एरिया की जगह क्या यूज करोगे, पाई आर स्क्वायर यूज करना, क्योंकि जो अनुप्रस्थ काट होता है वो क्या होता है, वृत्ताकार होता है। विभवमापी वोल्ट मीटर से किस प्रकार श्रेष्ठ है, आज दो बार बता दिया कि विभवमापी जो होता है वो शून्य विक्षेप विधि पर काम करता है, इसलिए किसी प्रकार की धारा नहीं लेता है, इसीलिए ये बेस्ट होता है। धारा मापी को अमीटर में रूपांतरित करने के लिए क्या करोगे भाई साहब, गैल्वेनोमीटर ले लो और इसके साथ एक शंट का रेजिस्टेंस जोड़ दो। क्रियाविधि नामांकित चित्र है, सिद्धांत बना देना, आज ही कराया था। आई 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 जी ना ना ना, R equal to shunt resistance को एस बोलते हैं ना, तो एस से रहने दो। Shunt resistance equal to I G into G upon I minus one, I minus I G, ये था फॉर्मूला। चलो, आवेशित कण पर लगने वाले बल, चुंबकीय बल और विद्युत बल के बीच में चार अंतर, फिर से आ गया भाई ये क्वेश्चन। क्या कारण है कि प्रतिरोध बॉक्स के भीतर लगे हुए तार की कुंडलियों को दोहरे तार की बनाई जाती है? विद्युत परिपथ बंद करते वक्त स्विच में विद्युत चुंबक विद्युत चिंगारी क्यों दिखाई देती? भाई देखो, पहला वाला है प्रतिरोध बॉक्स के अंदर दो तार की बनाई जाती हैं, तो एक तार सीधा जाता है, एक तार उल्टा जाता है। क्या करते हैं, दोनों एक दूसरे के जो चुंबकीय क्षेत्र होते हैं उसको दोनों को निरस्त कर देते हैं, इसलिए प्रतिरोध बॉक्स के अंदर कुंडलियां उल्टी लगाई जाती हैं। विद्युत प्रतिरोध में बंद करोगे तो क्या होगा, चिंगारी क्यों उत्पन्न होती है, क्योंकि जैसे ही बंद करते हो तो फ्लक्स का मान बहुत अधिकतम रहता है और फ्लक्स का मान सीधे जीरो पे पहुंच जाता है, जिसके कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। इस वजह से ऐसा हम करते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, उच्चाई और अपचाई ट्रांसफार्मर में अंतर सबसे बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के किन्हीं चार स्वरूप, मैं कहूंगा ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो चार कोई स्वरूप हैं और उनके नाम, स्रोत, प्रभाव, भाई याद कर लेना। चार कौन कौन सी तरंगे जो आपको अच्छी लगते हैं, गामा, बीटा, अल्फा, जो भी तरंगे आप याद कर लेना, है ना। रेडियो तरंग, लघु तरंगे याद कर लो, उसके बारे में लिख करके आ जाना। चलो अगला, समतल ध्रुवित कंपन तल और ध्रुवण तल से आप क्या समझते हैं? तो मैंने आपको थोड़ा सा पोलराइजेशन बताया था कि दो चीजें हुआ करती हैं, एक तरंग में एक तरफ विद्युत क्षेत्र वाइब्रेट करता है और एक तरफ कौन चुंबकीय क्षेत्र वाइब्रेट करता है, तो जिसको आप गायल गायब कर देते हो उसको बोलते हैं ध्रुवण तल, ध्रुवण तल। और जिस तरफ का वाइब्रेशन रहता है उसको बोलते हैं कंपन तल, उसको बोलते हैं कंपन तल। तो दो प्रकार के तल होते हैं। आकाश नीला क्यों दिखाई देता है? लगभग सारे कलर का इक्वल।
क्या हो जाता है? <clears throat> क्या बोलते हैं उसको? स्कैटरिंग। हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रकीर्णन हो जाता है, समझ गए ना? और सबसे कम तरंग किसकी होती है? सबसे कम तरंग होती है नीले कलर की, और I intensity is directly proportional to one upon lambda to the power four, है ना। इंटेंसिटी, रेले का प्रकीर्णन का नियम क्या होता है? Intensity one upon lambda to the power four. तो जिसकी तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगी उसका प्रकीर्णन क्या होगा? सबसे ज्यादा। इस कारण नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है, अतः आकाश नीला दिखाई देता है। वास्तविक आभासी स्पेक्ट्रम सिलेबस से हट गया है। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के बारे में सारी जानकारी दे दीजिएगा भाई साहब, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन आप सब जानते हैं। चलिए डी ब्रॉगली का तरंग समीकरण डेवलप करिए। Lambda equal to H upon M V का समीकरण मैंने डेवलप करा रखा है। Lambda equal to H upon M V कर दीजिए। अर्धचालक का लेजर सिद्धांत हटा दो, नहीं आएगा। अब मॉड्यूलेशन डिमॉड्यूलेशन हटा दो। समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक very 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 important, C is equal to epsilon naught A upon D. Van de Graaff generator थोड़ा सा पढ़ लेना, मैंने करा रखा वांडीग्राफ जनरेटर, एकदम प्लेलिस्ट में लास्ट नंबर पे मिलेगा। वांडीग्राफ जनरेटर क्या होता है? उच्च विभव देने वाली मशीन को, डिवाइस को बोलते हैं वांडीग्राफ जनरेटर। ये इसके ऊपर बहुत बड़ा डोम होता है, दो इंसुलेटिंग खंभे हुआ करते हैं, इसके ऊपर रखा रहता है, यहाँ पे तार का पट्टा, टायर का पट्टा चलता है, ऊपर जाता है, ये इससे आवेश लेता है और आवेश को ऊपर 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 अपने सेव करता जाता है, बहुत सारा आवेश हो जाता है। यस, नामांकित चित्र बना लेना, सिद्धांत, उपयोग, दोष। भाई दोष ये होता है, बहुत ही खतरनाक डिवाइस होती है, अगर इसमें चार्ज लीक हो गया तो बहुत ये ब्लास्ट हो सकता है। ओके, इसलिए इसको एक चैम्बर के अंदर बंद किया जाता है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी पक्का आने वाला एग्जाम में बना लो भाई। किरण पथ, आवर्धन क्षमता का सूत्र, हाँ दो ही टू डायग्राम बनते हैं, किरण और एक आवर्धन क्षमता का सूत्र। सरल सूक्ष्मदर्शी इसके और में आया है, तो मुझे लग रहा है इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, सरल और संयुक्त दोनों और में आएँगे, ठीक है। चलिए, दिष्टकरण क्या है, लो भाई लिख दिया मैंने, श्योर फॉर एग्जाम। एक ही क्वेश्चन है जो दमदार लग रहा है इस चैप्टर में से आने के लिए। दिष्टकरण क्या है, अर्धतरंग दिष्टकारी के बारे में बताइए। तो यहाँ से आप पूरी वेव देते हैं और बदले में आपको कौन सी वेव दे देता है, ये आधी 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 वेव दे देता है, ठीक है ना। अर्ध तरंग है तो इस तरीके की वेव नहीं देगा, अर्ध तरंग जो है इस तरीके की वेव देगा। आपको दिखाता हूँ, देखो ये देखो, आधी वेव देगा, आधी वेव खा जाएगा, दिया खा गया, दिया खा गया, दिया खा गया, इसको बोलते हैं अर्ध तरंग दिष्टकारी। परिपथ का नामांकित चित्र, क्रियाविधि, एक डायोड लगा होता है, पहले फॉरवर्ड बाइस यानी अग्र अभिनति में पास करेगा, तर्क में, और द्वितीय अभिनति जो होती पश्च अभिनति उसमें खा लेगा। चलो एंड गेट को तार्किक द्वार बनाइए, इस गेट की सत्य तालिका बुलियन और बताइए डायोड की सहायता से एंड गेट बनाने की प्रक्रिया को। भाई दूसरी चीज बिल्कुल हटा दो, दूसरा चीज कोई काम का नहीं है, पहला चीज काम का है एंड गेट को बनाना है। तो एंड गेट क्या होता है, y equal to A into B. अब इसके बाद इसकी टेबल बनाओगे, ए का सिग्नल, बी का signal, output A into B का signal, A zero zero one one, A zero one zero one, zero into zero zero, zero into one zero, one into zero zero, one into one one. तो इस तरीके से सिग्नल बना लिया। लो भाई अगला क्वेश्चन फिर से आ गया, मतलब यार कुछ मत पूछो अब तो। लंबी प्रणालिकाओं के बीच में अन्योन्य प्रेरकत्व, चार बार से सुन लिया इस क्वेश्चन को। प्रत्यावर्ती धारा डायनामो का नामांकित वर्णन, तो भाई डायनामो आप देख लीजिएगा, डायनामो सिलेबस में है कि नहीं है। डायनामो में कुछ नहीं होता है, एक डायनामो कॉइल हुआ करती है, ओके। ये चुंबकीय क्षेत्रों के बीच में घूमा करता है, तो इसमें कौन सा लगता है, इसमें लगता है फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम। और फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम में इसमें इसमें धारा उत्पन्न हो जाती है इसके घूमने से, और उस धारा को आप जो है बैटरी को, बैटरी से सेव करके कैपेसिटर वगैरह लगा करके उसका इस्तेमाल करते हो और बिजली बनाते हो। कंप्लीट इसकी वर्किंग मैंने प्लेलिस्ट में दे रखी है, वो देख लेना, बहुत बड़ा सा लेक्चर है, काफ़ी अच्छे से समझाया है। और इसको समझने के लिए कोई भी वीडियो टाइप का यूट्यूब में डेमो टाइप का देख लेना, उससे जल्दी और जल्दी समझ में आ जाएगा। छोड़ो। गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी के बीच में formula F equal to R by two, एक बार करके जाना, छोटा सा डेरिवेशन है, मगर नाइन्थ क्लास की ज्योमेट्री लगने की वजह से भाई साहब भूल जाता है। चलो अगला, पंद्रह डायप्टर वाले अवतल लेंस को दस डायप्टर वाले क्षमता के उत्तल लेंस में लगा गया है। अरे डायप्टर के बताना तो बताना है संयुक्त लेंस की फोकस क्षमता और फोकस दूरी क्या होगी। तो फॉर्मूला क्या होता है पावर का, power P equal to P one plus P two. तो पहले है पंद्रह डायप्टर का क्षमता अवतल, मतलब जो मुझे लगा है निगेटिव का चश्मा माइनस का पंद्रह, और दूसरा क्या है दस डायप्टर मतलब प्लस का दस, दोनों को जोड़ दो, आंसर कितना माइनस का फाइव, ये हो गया। अब बोल रहा है भाई साहब फोकल लेंथ, तो सब लोग जानते हो कि जब power is equal to one upon focal length होता है तो फोकल लेंथ कितना होगा, वन अपॉन पावर, तो वन अपॉन पावर डिवाइड कर दो तो वन अपॉन माइनस का पाँच, ये काय में आएगा डायाप्टर में, और डायाप्टर को सॉरी ये फोकल लेंथ है, ये किसमें आएगी मीटर में, और मीटर को सेंटीमीटर बदलने के लिए किसका मल्टीप्लाई सौ का, तो पाँच से कितने बार कट गया बीस बार कट गया, तो आंसर कितनी हो गई focal length minus twenty metre. चलो खत्म हो गया ये क्वेश्चन, ठीक है। तो संयुक्त लेंस की फोकस दूरी भी निकाल दी और क्षमता भी निकाल दी। क्षमता कितनी आई माइनस पाँच डायप्टर, और फोकल लेंथ कितनी आ गई ट्वेंटी सेंटीमीटर बेटा, सॉरी सेंटीमीटर। जब सौ का मल्टीप्लाई करते हो ना मीटर में तो सेंटीमीटर में बदल जाता है। वाह भाई, पूरे के पूरे क्वेश्चन फिनिश हो गए हैं। अब आपका काम क्या है भाई, डेरिवेशन मत छोड़ो, पूरे पूरे डेरिवेशन लगा डालो। शुरुआत शुरुआत में जब पहली बार करोगे तो बड़ा दर्द होगा पेट में, दिमाग खराब होगा, मूड सिर में दर्द होगा, मगर धीरे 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 करते जाओगे तो ये चीज़ें आपको आसान लगने लगेंगी। PHYSICS में नंबर पाना बड़ा मुश्किल होता है, पेपर आसान आने के बाद भी नंबर निकालना PHYSICS में बहुत मुश्किल होता है। तो इसलिए ये मैंने पहला पेपर करा दिया है। इन पहले पेपर में जितने क्वेश्चन मैंने आपको करा रखे हैं ढूंढ ढूंढ करके कर डालो इसको, ठीक है ना। एक, एक कॉपी में आप इसको पूरे पूरे क्वेश्चंस को कर डालिए। अगला पेपर हम आपके लिए बहुत ही जल्दी लेकर के आएंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।